जश्न का समय आ गया है और त्योहारों के इस मौसम में टेस्टबुक आपके लिए लेकर आया है नवरात्रि सेल। जी हां, इस 14, 15 और 16 अक्टूबर को आपको मिलेंगे शानदार ऑफर्स और डिस्काउंट सभी सुपर कोचिंग पर। तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और इन शानदार ऑफर्स का लाभ उठाइए।
हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव टेस्टबुक सुपर कोचिंग पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं जीके और जीएस पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे इंपॉर्टेंट सवाल जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हम लोग वो सारे प्रश्न करेंगे जो कि आपके SSC CGL mains के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन स्टार्ट करने से पहले सभी लोगों को भर भर के गुड मॉर्निंग और जल्दी जल्दी से अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देंगे सो that कि वो भी यहाँ पे जुड़ सके और हम इस सेशन को स्टार्ट कर सके। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं मोटिवेशनल कोट के साथ, और आज का मोटिवेशनल कोट है, एक समय में एक काम करो और ऐसा करते समय अपनी पूरी आत्मा उसमें जो है डाल दो और बाकी सब कुछ जो है भूल जाओ। तो सीधी सी बात है, अगर कोई कार्य कर रहे हो तो उसको पूरी शिद्दत से करो, जिससे दोस्तों अगर आप लोग उस जो भी चाहते हैं सो that कि वो पूरा हो सके, ठीक है। इसलिए हम लोग यहाँ पर मिलते हैं, ठीक है। और आज है स्पेशल सेशन, सैटरडे है तो स्पेशल सेशन है जहां पर हम लोग करने वाले हैं सुबह छह बजे से आठ बजे तक GK gs marathon, ठीक है, जिसमें हम लोग करेंगे SSC CGL mains के लिए ज्यादा फोकस रहेगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको शुरुआत करते हैं और शुरुआत करेंगे with the are you guys ready? अगर रेडी है तो फटाफट से यस टाइप करेंगे और हम लोग बढ़ेंगे पहले स्लाइड के साथ जल्दी जल्दी से। Yes, good morning, good morning सभी को गुड मॉर्निंग। तो यहाँ पे यस आ चुका है, तो हम लोग बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहाँ पे पूछ रहे हैं which part of the Indian constitution deal with the state legislature. देखिए भारतीय संविधान का कौन सा भाग जो है राज्य विधानमंडल से संबंधित है, ठीक है। क्या वो भाग सात है, भाग छह है, भाग चार है और भाग पांच है? जल्दी से बताइए कौन सा होगा। यहाँ पे सभी लोग बताएंगे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। <clears throat> जी हाँ, यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं होना चाहिए, वेरी गुड। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा पार्ट सिक्स, ठीक है। Option number two correct answer होगा, ये ध्यान रखेंगे। क्या होगा? Option number two part six correct answer होगा। अब आपको ध्यान रखना है स्टेट की हम बात कर रहे हैं, स्टेट आपको पता है डिफाइन किसमें है, भाग छह में है, ठीक है, उसी में डिफाइन होगा स्टेट लेजिस्लेचर। लेकिन आर्टिकल पूछा जाएगा कि किस आर्टिकल में स्टेट लेजिस्लेचर मेंशन है, तो स्टेट लेजिस्लेचर की अगर मैं बात करता हूं राज्य विधानमंडल की, तो वो किसमें मेंशन है, वो है, आपको ध्यान रखना है आर्टिकल 168, किसमें है, 168 में है, ठीक है। फिर आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि यहाँ पे जो है विधान सभा किसमें मेंशन है, तो विधानसभा आपको याद रखना है 170 में। किसमें है? 170 में। अगर आपसे पूछा जाएगा लेजिस्लेटिव असेंबली किसमें मेंशन है, तो आप लोग कहोगे 170 में, ठीक है, याद रखना है अनुच्छेद 170 में। फिर पूछेंगे कि लेजिस्लेटिव काउंसिल किसमें है, मतलब विधान परिषद किसमें है, तो आपको ध्यान रखना है लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है वो आपको मिलेगा आर्टिकल 171 में, ठीक है, 171 में। अगर पूछा जाएगा ड्यूरेशन किसमें मेंशन है, तो ड्यूरेशन आपको ध्यान रखना है कब तक का रहेगा ड्यूरेशन, ये किसमें मेंशन है, ये आर्टिकल 172 में, तो ये आपको ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। और देखिए राज्य में विधानसभा और विधान जो है परिषद दोनों होता है, ठीक है, लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल जिस स्टेट में भी होता है उसको हम लोग कहते हैं बाइकैमरलिज्म। क्या कहते हैं? बाइकैमरलिज्म, ठीक है, मतलब द्विसदनी कहते हैं, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। और ऐसे कितने राज्य हैं, तो छह राज्य हैं, ये आपको ध्यान रखना है जहां पे बाइकैमरलिज्म आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, who among the following Hindustani classical instrumentalist won the Grammy award in 1993, ठीक है, कब? उन्नीस सौ तिरानवे में, for his album a meeting by the river with Ry Cooder, ठीक है। निम्नलिखित में से किस हिंदुस्तानी शास्त्रीय वादक ने जो है उन्नीस सौ तिरानवे में राय कूडर के सभा साथ जो है अपने album a meeting by the river के जो है लिए ग्रैमी पुरस्कार जीता था? तो उन्नीस सौ तिरानवे में ग्रैमी पुरस्कार जीता, ठीक है, किसके साथ जीता था? तो आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे बोला गया है राय कूडर के साथ। और ग्रैमी पुरस्कार जाकिर हुसैन, रिकी कीज, ए आर रहमान और विश्व मोहन भट्ट। जल्दी से बताइए किसने जीता था। अब देखिए 1993 का पूछा जा रहा है, बहुत से लोग रिकी कीज कह रहे हैं क्योंकि तीन बार रिकी कीज जीत चुके हैं, लेकिन यहां पे करेक्ट आंसर रिकी कीज नहीं होंगे, करेक्ट आंसर होंगे विश्व मोहन भट्ट, जिनको शॉर्ट फॉर्म में वी एम भट्ट भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वी एम भट्ट। दोस्तों ये हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक से संबंधित है, किससे है? हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक से हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और पूछा जाएगा कि किस इंस्ट्रूमेंट से संबंधित है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट अगर पूछा जाएगा वाद्य यंत्र किससे संबंधित है, तो आपको ध्यान रखना है कि ये है मोहन वीणा से। किससे है? मोहन वीणा से है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है। तो वीणा से ये संबंधित है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछ रहे why are species of moss are used as fuel. देखिए को जो है यहाँ पे काई, काई की जो प्रजातियों का उपयोग ईंधन के रूप में क्यों किया जाता है? Provide bituminous for energy, provide peat for energy, ठीक है, make a version of coal या help in the geothermal energy. देखिए इसमें एलिमिनेशन करिएगा तो ही आंसर आ पाएगा। चलिए आंसर करिए, देखते हैं करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा फटाफट से। दोस्तों SSC CGL mains देने जा रहे हैं, ऐसे नहीं देंगे, ठीक है।
<clears throat> चलिए यहाँ पे एक जो लोग देखिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। Provide peat that have long been used as fuel, ठीक है, पीट प्रदान करता है जो दोस्तों लंबे समय से ईंधन के रूप में उपयोग किया जा रहा है, ठीक है। देखिए कोल तो नहीं दे सकता, तो ये तो बिल्कुल गलत है। जियोथर्मल एनर्जी दोस्तों किससे मिलती है, ग्राउंड से मिलती है, तो वो भी यहाँ से नहीं मिलेगी, ठीक है। आपको मिलेगा क्या, आपको मिलेगा पीट इससे, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, option number two correct answer होगा। अब देखिए मॉस की बात करते हैं तो मॉस जो है दोस्तों एक क्या है, ब्रायोफाइटा है, क्या है, ब्रायोफाइटा है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और ब्रायोफाइटा को आपको पता है एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम कहते हैं, क्या, एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम कहते हैं, तो ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। एम्फीबियन का मतलब जो दो जगह रह सके एट टाइम, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, ये हो चुका है, हाँ जी। Manjushree, Manjushree Chatterjee was awarded the honour of Padmashri, किससे सम्मानित की गई, पद्मश्री इन 2019, ठीक है, for which of the following style of dance, ठीक है। मंजूश्री चटर्जी जी को जो है निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली के लिए 2019 में पद्मश्री के साथ जो है सम्मानित किया गया था? क्या वो मणिपुरी, कथकली, कुचिपुड़ी और कथक, कौन सा डांस परफॉर्म करती हैं, जल्दी से बताइए, फटाफट से बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। कथक कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं, कथक करेक्ट आंसर है या फिर नहीं? चले जो लोग यहाँ पे कथक कथक आंसर कर रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। यहाँ के करेक्ट आंसर हो जाएगा कथक। और कथक जो है कहाँ का डांस है, यूपी का डांस है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में परफॉर्म किया जाता है। कथक के डांसर हम लोगों ने कई बार पढ़ा है, जैसे बिरजू महाराज हो गए फेमस, ठीक है, शंभू महाराज हो गए, ठीक है, शंभू महाराज, उनके अलावा लच्छू महाराज कई बार हम लोगों ने सुना है, लच्छू महाराज। फिर उसके बाद अगर हम बात करें सितारा देवी, कौन, सितारा देवी, ठीक है। फिर उसके बाद दमयंती जोशी, कौन है, दमयंती जोशी है, ठीक है। फिर उसके बाद एक याद रखना कि जो मंजूश्री चटर्जी जी थी उन्होंने किसके अंडर में जो है ये डांस सीखा था, तो नील कुमार गांगुली जी की, किसके, नील कुमार गांगुली, तो वो भी किससे संबंधित, कथक से, ठीक है। फिर आपसे पूछा जाएगा सोवाना नारायण, ये ऑलरेडी पूछा गया है, सोवाना नारायण वो भी किससे संबंधित है, तो वो भी संबंधित है कथक से, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। बाकी आपको पता है मणिपुरी मणिपुर में होता है, कथकली केरला में और कुचिपुड़ी जो है आंध्र प्रदेश में, ठीक है। अगला सवाल देखिए, which of the following microscopic cell are an amoeboid shape with a distinctive central membrane. ध्यान से सुनिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी सूक्ष्म कोशिकाएं एक विशिष्ट केंद्रीय झिल्ली के साथ अमीबी आकार की होती है? नर्व सेल होती है, व्हाइट ब्लड सेल होती है, गार्ड सेल होती है या रेड ब्लड सेल होती है? कौन सी होती है सभी लोग बताइए। और जिन्होंने अभी तक शेयर और लाइक नहीं किया फटाफट से एक बार शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे, फटाफट से बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। <clears throat> देखिए यहाँ पे करेक्ट आंसर नर्व कह रहे हैं, नहीं नर्व नहीं होगा यहाँ पे शर्मा जी, यहाँ पे अभी तक आरबीसी कह रहे हैं, नहीं, करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे WBC, white blood cell correct answer होगा। क्या होगा? White blood cell. White blood cell का फॉर्मेशन कहां पर होता है, कई बार ये क्वेश्चन पूछेगा, तो फॉर्मेशन होता है बोन मैरो में। कहां पे होता है? बोन मैरो में होता है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर पूछेंगे कि इसका लाइफ स्पैन कब तक ये जिंदा रहता है, इसका लाइफ स्पैन, तो अप्रोक्सीमेटली 120 डेज तक ये जिंदा रहता है। इसका मेन फंक्शन क्या है या फिर वर्क क्या है इसका, तो इसका काम है दोस्तों यहाँ पे डिफेंस सिस्टम। इसको क्या कहते हैं? डिफेंस, ठीक है, इसका डिफेंस सिस्टम काम है हमारी बॉडी में। अब डिफेंस सिस्टम मतलब क्या करेगा, ये बैक्टीरिया वगैरह से हमें बचाएगा, हमें जल्दी बीमार नहीं पड़ने देगा, तो हमारे बॉडी के लिए फाइट करेगा, इसलिए इसको कहते हैं सोल्जर ऑफ बॉडी, ठीक है, क्या कहते हैं? सोल्जर ऑफ बॉडी भी कहते हैं, ये ध्यान रखेगा। और डेथ के बाद ये कहाँ पर जाके गिर जाएगा, जब इसकी डेथ हो जाएगी 120 डेज के बाद, तो ये स्प्लिन में जाके गिर जाएगा। कहाँ पे? स्प्लिन। और स्प्लिन को हम लोग कहते हैं ग्रेवयार्ड। क्या कहते हैं? ग्रेवयार्ड कहते हैं, या फिर इसी को हम लोग ब्लड बैंक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्लड बैंक भी कहते हैं, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो एमोबॉइड शेप का कौन होगा? व्हाइट ब्लड सेल होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, हाफिज अली खान, कौन? Hafiz Ali Khan was an Indian dash player of the Bangash gharana. कह रहे हैं हाफिज अली खान जो है बंगश घराने के जो है एक भारतीय डैश वादक है। सारंगी, फ्लूट, सरोद और संतूर किससे संबंधित है, जल्दी से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट से। <clears throat> क्या वो संतूर से हैं, सारंगी से हैं, फ्लूट से हैं, सरोद से हैं, किससे हैं? चलिए तो यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं होना चाहिए, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर क्या हो जाए? करेक्ट आंसर सरोद हो जाएगा। बिल्कुल आयुषी जी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, sarod is the correct answer यहाँ पे, ठीक है। क्या हो जाएगा? सरोद, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आपसे पूछा जाता है, जैसे SSC cgl में पहले भी पूछा गया है एक क्वेश्चन कि सरोद सम्राट किसे कहते हैं, सरोद सम्राट किस व्यक्ति को कहा जाता है, तो आपको याद रखना है उस्ताद अमजद अली जी को। किसको? उस्ताद अमजद अली खान जी को कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, ये पूछा गया सवाल है, ठीक है। फिर उसके बाद फ्लूट से रिलेटेड, फ्लूट से रिलेटेड आपसे हरिप्रसाद चौरसिया जी, कौन? हरिप्रसाद चौरसिया जी और पन्नालाल घोष, कौन? पन्नालाल घोष भी पूछे गए हैं, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। तो हफीज, हाफिज अली खान जो है कौन से घराने से हैं, ये ध्यान रखिएगा, बंगश घराने के हैं, ठीक है। अभी देखिए ये इस तरह के क्वेश्चन आपको बहुत देखने को मिलते हैं, जैसे स्टीनो के एग्जाम में अभी आपके पूछा गया था कि भीमसेन जोशी, ठीक है, भीमसेन जोशी जो है ये किस घराने के हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि ये किराना घराने के हैं। किसके? किराना घराने के हैं। ये सवाल आपके एसएससी स्टीनो में पूछा गया था, ठीक है, तो सीजीएल में तो डेफिनेटली पूछा जा सकता है, नो डाउट। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Which of the following is not, देखिए नॉट अ करेक्ट पेयर, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म जो है सुमिलित नहीं है। कह रहे हैं एस अगेंस्ट ऑड सानिया मिर्जा की किताब है, अनब्रेकेबल अभिनव बिंद्रा की है, how I became a Hindu जो है सीताराम गोयल की है, लिविंग शैडो अरिबम श्याम शर्मा जी की है। कौन सी पुस्तक जो है करेक्टली मैच नहीं है वो आपको बताना है। सभी लोग बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ पे कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए, बी ऑप्शन। तो जो लोग यहाँ पे बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे कह रहे हैं अनब्रेकेबल जो है अभिनव बिंद्रा की है, गलत आंसर होगा। अनब्रेकेबल जो है किसकी है, मैरी कॉम की है। किसकी है अनब्रेकेबल? ये देखिए अभिनव बिंद्रा की ये किताब नहीं है, ठीक है, किसकी है, ये है मैरी कॉम की। और मैरी कॉम जो है वो एक कौन है, बॉक्सर है। कौन है, बॉक्सर है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और बाकी दोस्तों अगर हम बात करें, आपको याद होगा अभिनव बिंद्रा जी ने ओलंपिक में पहला स्वर्ण पदक जिताया था इंडिविजुअल गेम में, ठीक है, और इन्होंने गोल्ड जिताया था किस वर्ष में, तो 2008 ओलंपिक में, ठीक है, 8 के ओलंपिक में जिताया था। और वो ओलंपिक कहाँ पर हुआ था, बीजिंग चाइना में हुआ था। कहाँ पे, बीजिंग चाइना में हुआ था। और ये भी पूछा जाएगा कि बताइए किस खेल से संबंधित है अभिनव बिंद्रा जी, तो शूटिंग से हैं। किससे हैं, शूटिंग से संबंधित है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which of the following is an autobiography of the Indian boxer Mary Kom? लीजिए दोस्तों वही सवाल पूछ लिया है, बस थोड़ा सा घुमा के पूछा है। चलिए बताइए फटाफट से आंसर करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक भारतीय मुक्केबाज मैरी कॉम की आत्मकथा है? Unbreakable, an autobiography, undisputed truth, playing, uh, playing it my way और the test of my life. यहाँ पे कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, ओके। चलिए जो लोग यहाँ पर कह रहे हैं ए ऑप्शन, ए ऑप्शन, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। A option is the correct answer, ठीक है, याद रखेंगे। अच्छा अगर पूछेंगे अनडिस्प्यूटेड ट्रूथ किसकी है, तो ये माइक टाइसन की है। किसकी है? ये माइक टाइसन की है पुस्तक, ठीक है। फिर पूछेंगे प्लेइंग इट माई वे किसकी है, तो आप कहेंगे सचिन तेंदुलकर जी की है। किसकी है? सचिन तेंदुलकर जी की है, ठीक है। फिर उसके बाद the test of my life Yuvraj Singh की है। किसकी है? युवराज सिंह की ये पुस्तक है, ये भी ध्यान रखना है। कई बार पूछा जाता है कि बिलीव, बिलीव जो है ये किसकी पुस्तक है, तो आप कहेंगे सुरेश रैना जी की है। किसकी है? सुरेश रैना जी की पुस्तक है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन, ओलियोगम, क्या oleogum resin can be obtained from? देखिए ओलियोगम राल जो होता है, जिसको हम हींग भी कहते हैं, वो डैश से प्राप्त आ, किया जा सकता है। किससे प्राप्त किया जाएगा? Dried latex from the stem of ferula, dried latex from the root of the mango tree, dried latex from the banana leaves और dried latex from the tap root of ferula. क्या होगा करेक्ट आंसर यहाँ पे सभी लोग बताएंगे।
यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे सबके अलग अलग आंसर आ रहे हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाए, करेक्ट आंसर जो लोग ऑप्शन नंबर फोर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़े, यहाँ पे क्या होगा, option number four, dried latex from the tap root of ferula, ठीक है। फेरुला के जो है नल की जड़ से जो है सूखे लेटेक्स से ये प्राप्त होता है। क्या, ओलियोगम रेजिन, जिसको हम लोग एसोफोटेडा कहते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग हींग कहते हैं। इसके अंदर देखिए रेजिन भी होता है, इसके अंदर गम भी होता है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगर मैं बात करता हूँ क्या क्या इसमें मिलेंगे आपको, रेजिन मिलेगा, ठीक है, गम मिलेगा और ऑयल मिलेगा, ठीक है। तो रेजिन जो है वो 40 से 50 प्रतिशत तक होता है, ठीक है। गम जो होता है इसमें 20 से 30 प्रतिशत होता है, और फिर उसके बाद जो है यहाँ पे 10 से 20 प्रतिशत जो है क्या होता है, ऑयल होता है। ये इसके कॉन्स्टिट्यूएंट हैं, या अगर आपसे पूछा जाए तो आप यहाँ पे बता सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़े। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, What is good way to measure the population density of fishes found in lakes? कह रहे हैं झीलों में पाई जाने वाली मछलियों के जनसंख्या घनत्व को मापने का एक अच्छा तरीका क्या है? The number of the fish caught per trap, या the number of tadpoles trapped, the oxygen density, the grow growth of zooplankton. किससे आप पता कर सकते हैं कि यहाँ पे पॉपुलेशन कितनी है, मछलियों की डेंसिटी कितनी है? फटाफट से बताइए, यहाँ पे कैसे पता चलेगा आपको? यहाँ पर sir A option, A option, कुछ लोग कह रहे सर बी ऑप्शन। ऑब्वियस सी बात है दोस्तों ए ऑप्शन होगा, प्रति जाल पकड़ी गई मछलियों की संख्या, ठीक है। एक बार में जितनी आएगी उससे आपको पता चल जाएगा कि यहाँ की डेंसिटी क्या है। मान लीजिए आपके ट्रैप में एक भी नहीं आ रही तो इसका मतलब बहुत कम है, है ना, कम है क्या है, है ही नहीं, या फिर एक दो आ रही तो उसके हिसाब से आप क्या पता करोगे, मछलियों की डेंसिटी पता करोगे। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाएगा कि फिशरीज, फिशरीज मतलब मछली पालन को हम लोग क्या कहते हैं, तो पिसीकल्चर कहते हैं। क्या कहते हैं, पिसीकल्चर कहते हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है, कई बार पूछ लिया जाता है। अच्छा, कई बार ये भी पूछा जाता है फिश के जो हार्ट्स होते हैं ना, वो हार्ट चैम्बर कितने होते हैं, ये पूछा जाता है। तो फिश में हार्ट चैम्बर कितने होते हैं, तो टू चैम्बर्स होते हैं, ठीक है, कितने, दो चैम्बर होते हैं, ये भी याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, Dash was established between informal groups and formal financial institution for uh, catering to the financial need of the poor। ठीक है, कह रहे हैं यहाँ पे वृद्धनों की वित्तीय जो है जरूरतों को पूरा करने के लिए अनौपचारिक समूहों और जो है औपचारिक वित्तीय संस्थानों के बीच डैश स्थापित किया गया था। SHG bank linkage, SIDBI MFI linkage, NABARD bank linkage या एसएचजी नाबार्ड लिंकेज। क्या होगा करेक्ट आंसर यहाँ पे? हाँ जी, पिछले का बिल्कुल करेक्ट है, यहां पर बताइए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा।
ठीक है, चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए कह रहे हैं कई लोग, ऑप्शन नंबर बी कह रहे हैं, तो मैं आपको बताना चाहूंगा जो लोग ऑप्शन नंबर ए कह रहे हैं इसमें बिल्कुल प्रियांशी का करेक्ट आंसर है, ठीक है, जो लोग ए कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। S H G self help group bank linkage correct answer होगा। अब देखिए नाबार्ड जो लोग कह रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगा नाबार्ड जो है इसको हम लोग, ये क्या है, बैंक है, क्या है ये, बैंक है, ठीक है। और इसका फुल फॉर्म क्या है, national, national bank for agriculture, agriculture and rural development, क्या है, रूरल डेवलपमेंट इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। इसको स्थापित किया गया था 1982 में, 1982 में स्थापित किया गया था। कौन सी पंचवर्षीय योजना के तहत? तो सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान, किसके? सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान, ये भी पूछ लिया जाता है पंचवर्षीय योजना, तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Who among the following personalities was the awarded Padma Shri in 2021 for the contribution of folk dance? ठीक है, कह रहे हैं यहाँ पे निम्नलिखित में से किस लोक नृत्य में योगदान के लिए 2021 में पद्मश्री से सम्मानित किए गए थे? क्या वो मंजमा जोगाथी, तुलसी गौड़ा, डॉक्टर सिंधु, सिंधुताई सपकला और जो है यहाँ पे रंगमल, किसको दिया गया था पद्मश्री 2021 में for the contribution to the folk dance, मतलब लोक नृत्य के लिए किसको पद्मश्री दिया गया, ये आपको बताना है, ठीक है। जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं sir A option, A option Manjamma Jogathi, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या मंजमा जोगाथी जी को दिया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए पद्मश्री अवार्ड्स वगैरह पूछे जाते हैं तो आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि पद्मा अवार्ड्स दिए कब जाते हैं, ये 26 जनवरी को हर साल दिए जाते हैं। किसके थ्रू दिए जाते हैं? तो प्रेसिडेंट, ठीक है, कौन कर देता है? तो प्रेसिडेंट देते हैं, राष्ट्रपति, ठीक है। देखिए पद्मा के अवार्ड की अगर हम बात करें तो सबसे हाईएस्ट है पद्मा अवार्ड्स में पद्म विभूषण, सेकंड पे है पद्म भूषण और थर्ड पे है पद्मश्री, ठीक है। वैसे देखा जाए तो सबसे उच्च नागरिक पुरस्कार जो है वो तो भारत रत्न है, उसके बाद पद्म विभूषण है, ठीक है, लेकिन पद्मा अवार्ड्स में सबसे ऊपर पद्म विभूषण। अगर हम बात करें 2023 में ऑलरेडी जो है 26 जनवरी चली गई है तो मिला हुआ का, ठीक है। तो देखिए पद्म विभूषण 6 व्यक्तियों को दिया गया था, पद्म भूषण 9 लोगों को दिया गया था और पद्मश्री जो है इक्यानवे लोगों को दिया गया था। टोटल कितने हो गए यहाँ पे, 6 9 15, 106, 106 लोगों को दिया गया था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जिसमें आपको याद रखना है पद्म विभूषण जो है जाकिर हुसैन जी को भी दिया गया था, ठीक है। 2023 की मैं बात कर रहा हूं, अगर पूछ लिया जाए कि 2023 में किसको दिया गया है तो जाकिर हुसैन, जो कि एक तबला वादक है, क्या है, एक तबला वादक है, तबला प्लेयर है, और इनके पिता जो है उनका नाम है अल्लाह राखा, ठीक है। अल्लाह राखा भी एक तबला वादक है, ये आपके एसएससी स्टीरो में पूछा गया था, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे क्या पूछा गया कि 2021 में किसको दिया गया था, तो मंजमा जो जोगाती जी को दिया गया था, ये ध्यान रखेंगे। इसी तरीके से एक सवाल पूछा गया था आप लोगों के एग्जाम में, सीजीएल में ही पूछा गया था कि रुक्मणी देवी अरुंदले जो हैं, कौन, रुक्मणी देवी अरुंदले जो हैं उनको 1956 में, कौन से 1956 में कौन सा पद्मा अवार्ड मिला था, ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है SSC CGL में। तो कौन सा अवार्ड मिला था? तो पद्म भूषण मिला था। क्या मिला था? पद्म भूषण मिला था, ये भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। बहुत बढ़िया, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे कह रहे हैं which of the following is not included in the value added method of calculating national income. कह रहे हैं देखिए निम्नलिखित में से कौन सी राष्ट्रीय आय की गणना की जो है मूल्य वर्ग जो है वर्धित विधि में शामिल नहीं है, नहीं है पूछा है। Value of final goods and services produced in economy, net factor income from abroad, all value of producing enterprises in primary sector, value of second uh, second hand goods, किसको जो है इंक्लूड नहीं किया जाता है नेशनल इनकम में इन जो है वैल्यू एडेड मेथड। फटाफट से बताइए। यहां पे कह रहे डी ऑप्शन होगा, डी को नहीं ऐड किया जाता है। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए जो लोग यहाँ पे डी ऑप्शन डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। Value of second hand goods नहीं किया जाता है, जो पुरानी वस्तुएं होती हैं उनके मूल्य को नहीं ऐड किया जाता है इन वैल्यू एडेड मेथड, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है फॉर कैलकुलेटिंग नेशनल इनकम, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। According to Koppen's climate classification scheme, dry climate are subdivided using the capital letter S and semi-arid region or steppe and W for dash region. कह रहे हैं कि कोपेन की जो जलवायु वर्गीकरण था, ठीक है, किसका, कोपेन का, उसमें उसके अनुसार जो शुष्क जलवायु का अर्थ शुष्क क्षेत्रों के लिए बड़े अक्षर एस से या फिर जो है स्टेपी और डैश क्षेत्र के लिए डब्ल्यू का उपयोग करके जो है उपविभाजित किया जा सकता है या किया जाता है। हाईलैंड, डेजर्ट, विंटर ड्राई और वेट, क्या होगा यहाँ पे जल्दी से बताइए। अगर आपने कोपेन जो है यहाँ पे क्लाइमेट क्लासिफिकेशन पे ध्यान दिया होगा तो आपसे पूछा गया है कि वहां पर किसको हम लोग डब्ल्यू से रिप्रेजेंट कर रहे होंगे। यहाँ पे कह रहे सर डेजर्ट होना चाहिए, किसने कहा है? झांसी, बिल्कुल करेक्ट है आपका आंसर, प्रगति करेक्ट है। जो लोग डेजर्ट कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, मरुस्थल करेक्ट आंसर होगा, ये ध्यान रखेगा। कई बार मरुस्थल आपसे और भी पूछी जाती है कि कौन से मरुस्थल कहाँ पे जो है प्रेजेंट है, जैसे कि अटकामा, अटकामा मरुस्थल जो है, अटकामा डेजर्ट, ये आपको कहाँ पर मिलेगा? ये आपको साउथ अमेरिका में मिलेगा, साउथ अमेरिका में, है ना, तो ये ध्यान रखिएगा। फिर आपसे पूछेंगे सहारा कहाँ पे देखने को मिलेगा, तो सहारा आपको अफ्रीका में देखने को मिलेगा, कहाँ पे? अफ्रीका में, ठीक है। फिर आपसे गोबी डेजर्ट पूछेंगे, गोबी कहाँ पर मिलेगा, तो मंगोलिया में, कहाँ पे? मंगोलिया, ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर विक्टोरिया डेजर्ट आपसे पूछा जाएगा कि विक्टोरिया डेजर्ट आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा, तो ऑस्ट्रेलिया में, कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। तकला कलाम डेजर्ट, क्या? तकला कलाम डेजर्ट जो है ये कहाँ पे देखने को मिलेगा, तो चाइना में, कहाँ पे? चाइना में, ठीक है। थार डेजर्ट आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, तो थार डेजर्ट जो है आपको मिलेगा इंडिया में, ठीक है, कहां पे? इंडिया में। चलिए आगे बढ़े। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे कह रहे हैं it is Elephanta festival of dash named after the Elephanta cave. देख रहे कह रहे हैं एलिफेंटा की गुफाओं के नाम पर डैश का नाम एलिफेंटा महोत्सव रखा गया है। तो ये कहां पे? केरला, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र। सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए एलिफेंटा केव है कहां पे। तो यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए महाराष्ट्र, कुछ लोग ठीक है, तो जो लोग यहाँ पे महाराष्ट्र महाराष्ट्र कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ पे? महाराष्ट्र करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे। अच्छा, महाराष्ट्र की अगर मैं बात करूं तो यहाँ की दोस्तों एक फेमस पेंटिंग है जिसको हम लोग कहते हैं कोली पेंटिंग। क्या कहते हैं? कोली पेंटिंग यहाँ की फेमस पेंटिंग है, ठीक है। यहाँ का एक त्योहार है जो आपके एग्जाम में पूछा गया है, सीजीएल में प्री में पूछा गया था, बैल पोलम फेस्टिवल। कौन सा? बैल पोलम फेस्टिवल पूछा जा चुका है, ठीक है। उसके बाद बात करता हूं महाराष्ट्र का जो फेमस डांस है, जैसे लावनी हो गया, ठीक है, लावनी हो गया, तमाशा हो गया, क्या हो गया? तमाशा हो गया, ठीक है। ये कहाँ के हैं? महाराष्ट्र के हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। महाराष्ट्र के अगर हम प्रेजेंट सीएम की बात करें तो वो कौन है? एकनाथ शिंदे। कौन है? एकनाथ शिंदे जो हैं यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। गवर्नर की अगर हम बात करें तो रमेश बैस हैं। कौन है? रमेश बैस हैं, ठीक है। इससे पहले एक बार सवाल पूछा गया है कि रमेश बैस महाराष्ट्र के अभी प्रेजेंट में गवर्नर है, उससे पहले किस राज्य के ये गवर्नर थे? तो ये झारखंड राज्य के पहले गवर्नर थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे कह रहे हैं which river in India flows through a rift valley, ठीक है। भारत में कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? क्या वो पेरियार है, नर्मदा है, पेनगंगा है और सोन नदी है? कौन सा होगा यहाँ पे? सभी लोग बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर। चलिए यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं होना चाहिए नर्मदा, नर... ठीक है, बिल्कुल नर्मदा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? नर्मदा हो जाएगा। अब देखिए नर्मदा निकलती कहाँ से? तो नर्मदा निकलती है अमरकंटक से। कहाँ से? अमरकंटक से निकलती है, ठीक है, अमरकंटक से। अमरकंटक कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। नर्मदा नदी जो है ये सबसे लंबी नदी है पश्चिम में बहने वाली, लॉन्गेस्ट वेस्ट फ्लोइंग रिवर, ठीक है, वेस्ट फ्लोइंग रिवर मतलब पश्चिम में बहने वाली सबसे लंबी नदी, ठीक है। अब सबसे लंबी नदी है तो लंबाई भी पूछी जाएगी, तो 1312 किलोमीटर कितनी है? 1312 किलोमीटर इसकी लंबाई है। नर्मदा नदी के किनारे जो है फेमस सिटी पूछ लेते हैं कि कौन सी सिटी जो है यहाँ पर मौजूद है, तो आपको ध्यान रखना है जबलपुर है। कौन सी है? जबलपुर। और जबलपुर को कहा जाता है मार्बल सिटी। क्या कहते हैं? मार्बल सिटी कहते हैं। और मार्बल जो है ये किसका एग्जाम्पल है? तो ये मेटामॉर्फिक रॉक का एग्जाम्पल है। किसका है? मेटामॉर्फिक रॉक का एग्जाम्पल है, ये आपको कई बार पूछा जाता है। नर्मदा नदी पे कुछ आपको जलप्रपात मतलब वाटरफॉल मिलेंगे, जैसे कि कपिलधारा। कौन सा? कपिलधारा, ठीक है, धुआंधार। कौन सा? धुआंधार, ये आपको ध्यान रखना है। नर्मदा जो है ये डेल्टा नहीं बनाती है, ये क्या बनाती है? एस्चुरी बनाती है। क्या बनाती है? एस्चुरी बनाती है। और नर्मदा जो है विंध्या और सतपुड़ा के बीच में बहती है। किसके? विंध्या रेंज और सतपुड़ा रेंज के बीच में बहती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहे who among the following Padma Bhushan awardee, देखिए Padma Bhushan awardee dance legend has created a new dance form by the name of Bharat Natyam. क्या? भरतनाट्यम। पद्म भूषण से सम्मानित नृत्य दिग्गजों में से किसने भरतनाट्यम के नाम से एक नया नृत्य रूप जो है बनाया है? क्या वो अलारमेल वाली हैं, रुक्मणी अरुंदले हैं, सोनल मानसिंह हैं और पद्मा सुब्रमण्यम हैं? कौन होंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर? सभी लोग बताइए। यहाँ पे यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए डी ऑप्शन, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? चले जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं सर पद्मा सुब्रमण्यम डी ऑप्शन, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखेंगे। कौन? Padma Subrahmanyam is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। In 1972 dash coined the term pyramid of numbers that represented the total number of individual present in each trophic level. करें 1972 में डैश ने संख्याओं को जो है पिरामिड शब्द गढ़ा जो प्रत्येक पोषी स्तर पर मौजूद व्यक्तियों की जो है कुल संख्या का प्रतिनिधित्व करता है। क्या वो यूगेन ओडम ने दिया था, अर्नेस्ट हैकल ने दिया था, आर्थर टेंसले ने दिया था या फिर चार्ल्स इल्टन ने दिया था? किसने ये शब्द दिया था पिरामिड ऑफ नंबर्स? जल्दी से बताइए। यहाँ पे कह रहे सर एल्टन लग रहा है लेकिन डाउटफुल है, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं, क्या एल्टन करेक्ट आंसर होंगे या फिर नहीं? चलिए तो जो लोग यहाँ पे चार्ल्स एल्टन चार्ल्स एल्टन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? Charles Elton is the correct answer. देखिए अर्नेस्ट जो हैकल हैं इन्होंने क्या दोस्तों शब्द दिया था? इकोलॉजी। क्या दिया था? इकोलॉजी शब्द इन्होंने दिया था, ठीक है। आर्थर टेंसले ने इकोसिस्टम, क्या दिया था? इकोसिस्टम दिया था, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। M S Subbulakshmi a legend in India is known for is which of the following. कह रहे हैं भारत की एक महान व्यक्तित्व जो है एम एस सुब्बुलक्ष्मी निम्नलिखित में से किसके लिए जानी जाती हैं? क्या वो गजल म्यूजिक के लिए, हिंदुस्तानी म्यूजिक के लिए, सूफी डिवोशनल म्यूजिक के लिए या फिर कर्नाटिक म्यूजिक के लिए? एम एस सुब्बुलक्ष्मी जो है किस चीज के लिए जानी जाती है वो आपको बताना है। <clears throat> फटाफट बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा।
चलिए बहुत ही बढ़िया, जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं पीएससी बिल्कुल करेक्ट है आपका, आयुषी बिल्कुल करेक्ट है, राज पटेल बहुत बढ़िया। जो लोग कह रहे हैं कर्नाटिक म्यूजिक, कर्नाटिक म्यूजिक उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? कर्नाटिक म्यूजिक हो जाएगा, ठीक है। गजल म्यूजिक के लिए आपको पता है जगजीत सिंह जी बहुत फेमस हैं, ठीक है। जगजीत सिंह कई बार ये भी पूछे जाते हैं, तो जगजीत सिंह जी का नाम याद रखिएगा। देखिए म्यूजिक की अगर हम बात करते हैं तो म्यूजिक कहाँ से लिया गया है? ये लिया गया है सामवेद से। कहाँ से लिया गया है? सामवेद से, ठीक है। और पहली बार इसको रिसाइट किसने किया था? तो नारद जी ने किया था। किसने? नारद जी। नारद जी वही हैं जो आप लोगों ने देखा होगा कई बार, मतलब ऐसे असली में तो नहीं देखा होगा, लेकिन आप लोगों ने सीरियल वगैरह में जो नारायण नारायण कहते हैं ना, तो वही नारद जी हैं। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए म्यूजिक को कितने भाग में बांटा गया, तो दो भाग में। एक तो हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक है, ठीक है, हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक, और दूसरा जो है आपको क्या मिलेगा यहाँ पे? कर्नाटिक म्यूजिक मिलेगा। क्या मिलेगा? कर्नाटिक म्यूजिक। देखिए हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक जो है ये आपको उत्तर भारत मतलब नॉर्थ इंडिया में देखने को मिलता है, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं कर्नाटिक म्यूजिक, ये आपको साउथ इंडिया में देखने को मिलता है, ठीक है। फिर उसके बाद बात करें तो इसमें आपको घराना देखने को मिलेंगे। हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक में आपको अलग अलग घराना देखने को मिलेंगे, जैसे बनारस घराना हो गया, किराना घराना, जयपुर घराना, इंदौर घराना, मैहर घराना, इस टाइप के देखने को मिलेंगे। लेकिन इसमें कोई भी घराना देखने को मिलता नहीं है, नो घराना, ठीक है, कोई भी घराना आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो तानसेन जी को कहा जाता है कि वो फादर हैं हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के। और यहाँ पे कहा जाता है पुरंदर दास जी को। किसको? पुरंदर दास जी को कहा जाता है कि वो फादर हैं कर्नाटिक म्यूजिक के, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए एक चीज का ध्यान रखिएगा, इसको नॉन इंडिजीनियस कहा जाता है, मतलब ये स्वदेशी नहीं है ऐसा कहा जाता है, क्योंकि इसमें बाहरी लैंग्वेजेस का क्या है, इन्फ्लुएंस है, जैसे पर्शियन हो गई, ठीक है, और अदर लैंग्वेज का इन्फ्लुएंस है, बट इसको इंडिजीनियस कहा जाता है, जो कि कहा जाता है कि ये स्वदेशी है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए with reference to the major region of northern plain Bhabbar is dash. देखिए उत्तरी मैदानों में प्रमुख क्षेत्रों में संदर्भ भब्बर, आपने शब्द सुना होगा भब्बर, ठीक है, वो किससे है ये आपको बताना है। The older alluvium along the river beds forming the terrace higher than the flood plain, या फिर a narrow belt of about 8 to 6 kilometer, कितना 8 to 6 kilometer that runs in the west east direction along the foot of the Himalayas from the river Indus Teesta, या composed of newer alluvium and forms flood plain along the river bank, या फिर a broad long zone of northern India and southern Nepal running parallel to the lower ranges of the Himalaya. क्या होगा correct answer? B option, B option कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे बी ऑप्शन हो जाएगा, ये ध्यान रखेंगे। A narrow belt about 8 to 6 kilometre that run in the west east direction along the foot of the Himalaya from the river Indus to Teesta, इसको कहते हैं भब्बर, ठीक है। देखिए एलुवियम जो यहाँ पे बात कर रहे हैं, एलुवियम मतलब जलोढ़ मिट्टी की जो बात कर रहे हैं, एलुवियल मिट्टी की, उसमें जो न्यू होती है, न्यू एलुवियम, नया जलोढ़ जो मिट्टी होता है, उसको हम लोग कहते हैं खद्दर। क्या कहते हैं? खद्दर कहते हैं, ठीक है।
और जो पुराना होता है, ओल्ड होता है, तो उसको हम लोग कहते हैं भंगर। क्या कहते हैं? भंगर कहते हैं, ठीक है। खद्दर जो होता है ये फर्टाइल होता है एज कंपेयर टू भंगर, ठीक है, मतलब इसमें उपज ज्यादा होती है, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े, चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। अच्छा, असद अली खान, कौन? Asad Ali Khan is a master of playing dash. देखिए असद अली खान जो है वो डैश वादन के उस्ताद हैं। क्या वो रुद्र वीणा से हैं, सितार से हैं, तबला से हैं या फिर सहनाई से हैं? किससे संबंधित है यहाँ पे असद अली खान? यहाँ पे फटाफट से बताएंगे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों सीजीएल मेंस लेवल के क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आया हूं आज, ठीक है, फटाफट से आंसर करिए। जी हाँ, यहाँ पे जो लोग कह रहे नहीं, यहाँ पे अमरेश का I guess correct answer है। अमरेश ने, आयुषी ने करेक्ट दिया है, बहुत बढ़िया आयुषी, झांसी वेरी गुड, शर्मा जी बहुत बढ़िया। रुद्र वीणा जो लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा असद अली खान जो हैं ये रुद्र वीणा से संबंधित हैं, तो आपको इनका नाम ध्यान रखना है। क्या हो जाएगा? रुद्र वीणा जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अब देखिए सितार से संबंधित आपको पता है फेमस रविशंकर जी कई बार पूछे गए हैं एग्जाम में, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कौन सितार से? रविशंकर जी बहुत फेमस हैं, ये पूछे गए हैं, ठीक है। इनके अलावा अगर हम बात करते हैं निखिल बनर्जी, ठीक है, निखिल बनर्जी पूछे गए हैं कई बार। कौन? निखिल बनर्जी, ठीक है। फिर उसके बाद आप लोग से विलायत खान, विलायत खान कई बार पूछे गए हैं। कौन? विलायत खान, वो भी किससे संबंधित है? सितार से संबंधित है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे। अब देखिए तबला से बात करें तो तब तबला से मतलब बात करें मतलब तबला के जो वादक हैं वो कौन है, तो आपको याद रखना चाहिए कि यहाँ पे अनिंदो चटर्जी, कौन? अनिंदो चटर्जी, ठीक है। और आपको पता है कि जाकिर हुसैन, कौन? जाकिर हुसैन, अल्लाह राखा, ठीक है, अल्लाह राखा, ये फेमस जो है दोस्तों क्या है यहाँ पे म्यूजिशियन है जो कि दोस्तों तबला से संबंधित है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे। अब देखिए सहनाई से राजेंद्र प्रसन्ना, कौन? राजेंद्र प्रसन्ना, और जो है यहाँ पे बिस्मिल्लाह खान, ठीक है। कुछ नेम जो है दोस्तों बहुत ही फेमस हैं जो आप लोग को याद होंगे, जैसे बिस्मिल्लाह खान यहाँ पे याद होंगे, यहाँ पे अल्लाह राखा, जाकिर हुसैन याद होंगे, यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को रविशंकर जी याद होंगे। कुछ नेम होते हैं जो आप लोगों को नहीं याद होते और उसी से एग्जामिनर पूछता है, और सीजीएल टीयर 2 देने जा रहे हो तो डेफिनेटली ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, which of the following launch people plan campaign 2021 सबकी योजना सबका विकास इन सितंबर 2021। देखिए निम्नलिखित में से किसने सितंबर 2021 में पीपल्स प्लान कैंपेन 2021 सबकी योजना सबका विकास शुरू किया था? Ministry of finance, ministry of tourism, ministry of Panchayati Raj और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर। क्या होगा करेक्ट आंसर? किसने शुरू किया था ये स्कीम सबकी योजना सबका विकास? सभी लोग बताएंगे कौन सा मंत्रालय होगा यहाँ पे।
ठीक है, यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं होना चाहिए, होम अफेयर नहीं है दोस्तों, जो लोग होम अफेयर कह रहे हैं उनका गलत होगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने इसको शुरू किया था, मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए पंचायत से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, पंचायत से पूछते हैं कि ये किस भाग में है, तो भाग ये 9 में है, किसमें है, 9 में है, ठीक है। फिर पूछेंगे किस अनुच्छेद में है, तो आप कहोगे 243 में है, ठीक है। फिर आपसे कहेंगे कि किस अनुसूची में है, तो आप कहोगे अनुसूची 11 में है। कितने सब्जेक्ट हैं अगर पूछा जाएगा तो 29 सब्जेक्ट है, 29 सब्जेक्ट है, ये भी ध्यान रखेंगे। फिर आप लोगों से पूछा जाएगा कि बताइए यहाँ पे 33% जो है वुमेन को रिजर्वेशन है, ठीक है, किसको है, महिलाओं को रिजर्वेशन है, तो वो किस में मेंशन है ये पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है 243 आर्टिकल 243 डी में मेंशन है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अगला, अच्छा देखिए कौन से संशोधन से आया था ये भी पूछ लिया जाता है, तो संशोधन याद रखिएगा seventy third constitutional amendment act 1992 के तहत लाया गया था। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, Who among the following personality along with his son played Raga for Peace in the year 2014 at the Nobel Peace Prize concert? ध्यान से सुनिएगा, वर्ष 2014 में नोबल पीस प्राइज कॉन्सर्ट में निम्नलिखित में से किस दिग्गज ने अपने बेटे बेटों के साथ जो है रागा फॉर पीस बजाया था? पंडित राम नारायण, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, पंडित हरिप्रसाद चौरसिया और उस्ताद अमजद अली खान। कौन होंगे करेक्ट आंसर? यहाँ पे सी ऑप्शन कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर? तो मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए, वेरी गुड प्रियांशी, बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, उस्ताद अमजद अली खान, जो कि किससे संबंधित है? सरोद से संबंधित है। इन्होंने अपने बच्चों के साथ जो है रागा फॉर पीस जो है नोबल पीस प्राइज कॉन्सर्ट में बजाया था, ये आपको ध्यान रखना है। अगर नोबल, देखिए नोबल प्राइज की मैं बात करता हूं तो आप लोगों के एग्जाम में पहले भी पूछा जा चुका है, जैसे कि पूछा गया था कि 1901 में केमिस्ट्री में किसको दिया गया। देखिए फिजिक्स में तो सबको याद होता है, केमिस्ट्री में पूछ लिया गया था तो वॉन्ट हॉफ को दिया गया था, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में था, ठीक है। हो सकता है कल आपसे पूछा जाए कि इकोनॉमिक्स में, क्योंकि इकोनॉमिक्स जो है बाद में स्टार्ट किया गया था, ये सारे पहले स्टार्ट हो चुके थे पांच फील्ड में, तो ये 1968 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। तो 1968 में इकोनॉमिक्स में जो है किसको पहली बार दिया गया, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये आप लोग होमवर्क नंबर वन लिख लीजिए, कॉमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा, ठीक है। आज की क्लास दोस्तों छह बजे से आठ बजे तक चलने वाली है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए 145 लोग लाइव हैं, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ही रहा, Who among the following was the founder of Banaras Gharana of the style of khayal singing? कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन ख्याल गायन की शैली के बनारस घराने के संस्थापक हैं? उस्ताद इनायत खान, पंडित गोपाल मिश्रा, उस्ताद मम्मन खान और उस्ताद छज्जू खान। कौन है यहाँ पे फटाफट बताइए।
हाँ, पहली बार 1968 में दिया गया था, लेकिन आपको बताना है किस पर्सन को दिया गया पहली बार इकोनॉमिक्स में। यहाँ पे बताइए बनारस घराना के फाउंडर, ठीक है, यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, कह रहे हैं राज पटेल, आयुषी कह रहे हैं सर बी होना चाहिए, ठीक है, कुछ लोग कह रहे हैं सर ए, लेकिन मैं आपको बता दूं जो लोग बी कह रहे हैं, कुंदन, आयुषी, अंकिता शर्मा जी बिल्कुल करेक्ट है। पंडित गोपाल मिश्रा जी जो है वो फाउंडर हैं किसके, बनारस घराना के हैं, ये ध्यान रखिएगा। एक सवाल पूछा गया था आपके एग्जाम में कि गिरिजा देवी, गिरिजा देवी है वो किस घराने से संबंधित हैं, तो वो बनारस घराने से ही संबंधित हैं, तो ध्यान रखिएगा किससे हैं, बनारस घराने से हैं। अगर कल आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए, मतलब कल मतलब आने वाले जब दिनों में, ठीक है, कि इंदौर घराना, इंदौर घराना जो है ये किसने जो है स्थापित किया था, तो आपको याद रखना है उस्ताद आमिर खान। कौन? उस्ताद आमिर खान ने जो है इसको स्थापित किया था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। Who has the right to and appoint an interstate council to promote center state and interstate cooperation? ठीक है, कह रहे हैं केंद्र राज्य और अंतरराज्य सहयोग को बढ़ावा देने के लिए अंतरराज्य परिषद नियुक्त करने के लिए अधिकार किसे है? The President of India, both the President and Governor together, both the Prime Minister and Chief Minister together, और the Prime Minister of India. किसके पास है ये पावर, सभी लोग बताएंगे। यहां पे कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, मतलब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के साथ जा रहे हैं, ओके। चलिए, जो लोग यहाँ पे प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, प्रेसिडेंट ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए प्रेसिडेंट से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आ सकते हैं कि बताइए प्रेसिडेंट जो है ये कौन से आर्टिकल में डिफाइन किए गए हैं, तो आपको याद रखना है आर्टिकल 52 में। किसमें? 52 में प्रेसिडेंट डिफाइन किए गए हैं। फिर आपसे पूछा जाएगा कि इनके इलेक्शन जो है वो किस आर्टिकल में मेंशन है, तो आर्टिकल 54 में है। किस तरीके से इनका चुनाव होना चाहिए, प्रोसीजर मतलब, या फिर मैनर कहा जाए, ठीक है, किस मैनर के तहत होना चाहिए, तो वो आर्टिकल 55 में डिफाइन है। किसमें? 55 में। कहेंगे कि इनका टेन्योर, कार्यकाल जो है ये किसमें डिफाइन है, तो आर्टिकल 56 में, ठीक है। क्वालिफिकेशन, ठीक है, क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए राष्ट्रपति बनने के लिए, वो किसमें है, तो आर्टिकल अंठावन में है। किसमें? अंठावन में। फिर पूछेंगे कि बताइए इनका ओथ मतलब शपथ किसमें है, तो आप कहेंगे अनुच्छेद 60 में है। इन पे महाभियोग जो लगता है वो किस अनुच्छेद में मेंशन है, तो आप कहोगे आर्टिकल 61, ठीक है, अनुच्छेद 61 में। तो इस तरीके से सवाल आपको देखने को मिल जाते हैं। आगे बढ़ें, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए, areas like southern part of Gujarat, eastern Tamil Nadu, north east peninsula covering Odisha, Jharkhand, Bihar and east Madhya Pradesh receives rainfall between dash. देखिए गुजरात के दक्षिणी भाग, पूर्वी तमिलनाडु, उड़ीसा, झारखंड, बिहार और पूर्वी मध्य प्रदेश को जो है आच्छादित करने वाला पूर्वोत्तर प्रायद्वीप जैसे क्षेत्रों में डैश के बीच वर्षा होती है। 200 से 300, 250 से 350, 50 से 100 और 100 से 200। कितनी वर्षा होती है भाई यहाँ पे?
फटाफट से बताएंगे। यहाँ पे कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर वन ऑप्शन होना चाहिए। ओके, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो है दोस्तों आप लोगों को नॉर्मल वर्षा देखने को मिलती है, बहुत ज़्यादा वर्षा नहीं देखने को मिलती है कि 300 सेंटीमीटर तक देखने को मिलेगी। यहाँ पे 100 से 200 सेंटीमीटर तक आपको देखने को मिलता है। कितना? 100 से 200 सेंटीमीटर तक देखने को मिलता है। Option number D correct answer होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, विच आर्टिकल, देखिए which article of the Indian constitution deal with the definition of the money bill. कह रहे हैं भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद धन विधेयक की परिभाषा से संबंधित है? ठीक है, क्या वो आर्टिकल 120 है, 100 है, 115 है और 110 है? कौन सा हो जाएगा? आर्टिकल 110 कह रहे हैं। ओके, बाकी लोग यहां पे क्या कहेंगे, करेक्ट आंसर क्या होगा? ठीक है, करेक्ट आंसर जो लोग 110 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा 110। ठीक है, देखिए 120, 120 किससे संबंधित है? तो लैंग्वेज कौन सी यूज करनी चाहिए पार्लियामेंट में वो दिया है। Language to be used in parliament, to be used in parliament, कौन सी भाषा का प्रयोग करना है संसद में वो मेंशन है। कहाँ पे? पार्लियामेंट में कौन सी भाषा, तो आर्टिकल 120 में ये याद रखिएगा। इसी तरीके से आपसे पूछा जाता है कि फाइनेंशियल बिल किसमें मौजूद है, तो फाइनेंशियल बिल आपको ध्यान रखना है 117 में है, अनुच्छेद 117 में है। ठीक है, फिर पूछेंगे कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, कौन सा एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट ये किसमें है, तो आप कहोगे कि ये है आर्टिकल 112 में। ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको ध्यान रखने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। आ, अगला क्वेश्चन आपका ये रहा, in which of the following year was India the host of the Asian game. निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत एशियाई खेलों का मेजबान था? 1994 से 2010, 1951 से 1986, 1982 और 1994, 1951 और 1982। किस वर्ष में भारत जो है होस्ट रहा था? वेरी गुड, ऑप्शन नंबर कह रहे हैं यहां पर होना चाहिए डी 51 और 82 में, ये बिल्कुल ध्यान रखेंगे। देखिए एशियन गेम अभी न्यूज में था तो चांसेस हैं कि पूछा जा सकता है, क्योंकि एंड ऑफ दी जो है मंथ, जो अक्टूबर मंथ में आपको एग्जाम है, तो चांसेस बन सकते हैं एशियन गेम से, लेकिन वो प्रेजेंट का नहीं, वो जो है पास्ट का पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इस प्रकार क्वेश्चन। तो एशियन गेम की शुरुआत हुई थी 1951 में और पहली बार हुआ था ये न्यू दिल्ली में। ठीक है, भारत में ही शुरुआत हुई थी किसकी? एशियन गेम की, ये ध्यान रखिएगा। फिर उसके बाद आपको ध्यान रखना है 1982 में दो बार भारत में हुआ है, एक बार 1982 में हुआ है, एक बार 1951 में। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए पूछा जाता है कि पहली बार मैस्कट को कब इंट्रोड्यूस किया गया था, मतलब शुभांकर को कब इंट्रोड्यूस किया गया था, तो वो किया गया था 1982 में, और उस साल मैस्कट कौन था? अप्पू। अप्पू एक एलिफेंट, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है, तो अप्पू था, ये ध्यान रखेगा।
फिर पूछा जाएगा कि एशियन गेम जो है सबसे ज्यादा बार कहां पर हुआ है, तो आपको ध्यान रखना है सबसे ज्यादा बार बैंकॉक में हुआ है। कहां पे? बैंकॉक में हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है। बैंकॉक थाईलैंड, ठीक है। पूछेंगे कितनी बार हुआ है, तो चार बार हुआ है। कितने टाइम? फोर टाइम्स हुआ है, ये भी आपको ध्यान रखना है। भारत में दो बार, सबसे ज्यादा बार बैंकॉक में फोर टाइम्स, ठीक है। फिर आपसे पूछा जाएगा कि देखिए एशियन गेम कितने गैप पर होता है, गैप मतलब कितना भाई वहां पे गैप होगा, अंतराल होगा, ठीक है। तो चार साल का अंतराल होता है, फोर इयर्स का, ठीक है। अब आपसे पूछेंगे उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार हुआ, तो चार साल बाद मतलब उन्नीस सौ पचपन में हुआ होगा, सॉरी उन्नीस सौ चौवन में हुआ होगा। वो कहां पर हुआ था? मनीला फिलीपींस में। कहां पे हुआ था? मनीला फिलीपींस में हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए एशियन गेम अभी हाल ही में हुए हैं, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो देखिए दो हज़ार बाईसवां जो है होना था 2022 में, लेकिन 2022 में ना होके वो हुआ 2023 में। और 2023 में भी आपको पता होना चाहिए कहां पर हुआ, हांगझाऊ का, हांगझाऊ, हांगझाऊ कहां पे है? चाइना में है, ठीक है। कब से कब तक चला था? 25 सितंबर से लेके 8 अक्टूबर तक ये चला था, ठीक है। इसमें पूछेंगे कि दोस्तों जो ओपनिंग सेरेमनी थी उसमें फ्लैग किसने पकड़ा था, तो हरमनप्रीत सिंह। कौन? हरमनप्रीत सिंह, याद रखेंगे। और उनके साथ लवलीना बोरगोहेन, कौन? लवलीना बोरगोहेन ने जो है फ्लैग को पकड़ा था, ठीक है। उसके बाद हमसे पूछा जाएगा कि बताइए कि इसमें फर्स्ट रैंक किसकी रही है, ठीक है। पहली रैंक, फर्स्ट रैंक जो रही है वो किसकी रही है? चाइना की। सेकंड रैंक किसकी रही है? तो सेकंड रैंक जापान की। किसकी? जापान की। थर्ड रैंक किसकी रही है? तो थर्ड रैंक कोरिया की, ठीक है। फोर्थ रैंक किसकी रही है? फोर्थ रैंक इंडिया की रही है। और ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि देखिए अब पूछा जाएगा इंडिया ने कितने मेडल जीते, तो आप कहोगे कि 107 मेडल जीते, ठीक है, टोटल 107, जिसमें से गोल्ड कितने जीते? 28 जीते, सिल्वर कितने जीते? 38 जीते, ब्रॉन्ज कितने जीते? तो आप कहोगे 41 जीते, टोटल 107 हो जाएगा। सबसे ज्यादा किस खेल में हमने जीता गोल्ड, तो आप कहोगे शूटिंग में। शूटिंग में हमने सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक जीते, जो कि 7 जीते थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से आपसे क्वेश्चन बन सकता है। ये वाला पार्ट तो अभी नहीं बनेगा, जो है पास्ट वाला बन सकता है, लेकिन ये अपकमिंग एग्जाम में जो होंगे, जैसे जीडी वगैरह होगा, दिल्ली पुलिस होगा, उनमें ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगला सवाल आपके लिए। In the early 1980s and जो है एस्पार्टिक एसिड कंटेनिंग जो है dipeptide sweetener was discovered that was about 2000 times sweeter than the sucrose. What is the name of sweetener? कह रहे हैं कि 1980 के दशक की जो शुरुआत में एक एस्पा जो है एस्पार्टिक अम्ल युक्त जो है डाइपेप्टाइड स्वीटनर की खोज की गई थी, जो सुक्रोज की तुलना में लगभग 2000 गुना अधिक जो है यहाँ पे जो है स्वीट है। उस स्वीटनर का नाम क्या है? अली एलिटेम, सैक्राइन या फिर एस्पार्टिलेम या फिर सुक्रेलोस। क्या है दोस्तों उस जो है स्वीटनर का नाम जो कि 2000 टाइम्स ज्यादा स्वीटेस्ट है सुक्रोज से? फटाफट से सभी लोग बताएंगे करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा।
यहाँ पे कह रहे हैं नहीं नहीं बी ऑप्शन, बी ऑप्शन, कई लोग कह रहे हैं सेक्राइन, सेक्राइन, तो मैं आपको बताऊंगा ना सेक्राइन नहीं है, वो हो जाएगा क्या, एलिटेम, ठीक है। एलिटेम था जो कि 2000 गुना ज्यादा मीठा था, किससे, सुक्रोज से, ठीक है। फ्रक्टोज, देखिए कई बार पूछा जाता है कि आप लोगों से कि फ्रूट शुगर किसे कहते हैं, फ्रूट शुगर, ठीक है, फ्रूट शुगर कहते हैं फ्रक्टोज को, किसको कहते हैं, फ्रक्टोज को कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ये भी एक स्वीटेस्ट शुगर है, ये ध्यान रखिएगा, क्या है, स्वीटेस्ट शुगर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, In which of the following year was Lata Mangeshkar, a legendary playback Indian singer, awarded with the Padma Vibhushan, the second highest Indian civilian award? कह रहे हैं निम्नलिखित में से किस वर्ष में महान भारतीय जो है पार्श्व गायिका लता मंगेशकर को दूसरे सर्वोच्च जो है भारतीय नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से सम्मानित किए गए थे? 1990, 95, 99 और 2003। यहाँ पे कह रहे सर पंचानवे होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए जो लोग यहाँ पे पंचानवे करें उनका गलत होगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर अभी तक मैं बता दूं किसी का भी, हाँ किसका आया, प्रियांशी का आएगा, आया है प्रियांशी, बहुत ही बढ़िया। 1999 जो लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। साथ में अमित का भी करेक्ट आंसर है, बहुत बढ़िया अमित। 1999 में जो है इनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। देखिए लता मंगेशकर, लता दीनानाथ मंगेशकर एक अवार्ड भी शुरू किया गया था इनके नाम पर, क्या, लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड, दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड। और आपको पता होना चाहिए कि इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो 2022 में हुई। और पहला जो है दोस्तों किसको दिया गया, नरेंद्र मोदी जी को दिया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद अगर हम बात करें 2023 में आशा भोसले को ये अवार्ड से सम्मानित किया गया, ठीक है, तो आशा भोसले जी। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए Lalgudi Gopal Iyer Jayaraman use to play which of the following instrument, बहुत ही बड़ा नाम है लालगुड़ी गोपाल अय्यर जयरमन जो है निम्नलिखित में से कौन से वाद्य यंत्र से संबंधित है, हारमोनियम, फ्लूट, मृदंगम और वायलिन। फटाफट से बताइए। यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए, ठीक है। चलिए जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर 4 वायलिन, वायलिन उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या हो जाएंगे, ठीक है, करेक्ट आंसर हो जाएगा violin, violin is the correct answer. दोस्तों एक और प्लेयर हैं जो कि वायलिन से बहुत फेमस है, जिसको हम लोग टी एन कृष्णन कहते हैं, क्या, टी एन कृष्णन, ठीक है, क्या नाम है यहाँ पे लिख देते हैं टी एन कृष्णन और एम एस गोपाल कृष्णन, ठीक है, तो ये भी वायलेंस से संबंधित है। टीएन कृष्णन पूछे जा चुके हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। अगला question, in February 2021 dash broke into the top 100 WTA double ranking becoming the second woman after the Sania Mirza to do so. देखिए फरवरी 2021 में डैश ने शीर्ष 100 डब्ल्यू जो है डब्ल्यूटीए युगल रैंकिंग में प्रवेश किया। ऐसा करने वाली सानिया मिर्जा के बाद दूसरी महिला कौन बनी? क्या वो शिखा देवी ओबरॉय बनी, अंकिता रैना बनी, तारा अय्यर बनी या फिर रुष्मी चक्रवर्ती बनी थी? कौन बनी थी? स्पोर्ट्स के देखिए आपके ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, थोड़ा सा ओल्ड क्वेश्चन जो आप लोगों से पूछा जाता है, कहीं पे अगर कोई रिकॉर्ड बना है तो इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यस जी हाँ, यहाँ पे राज पटेल, नम्रता, आयु, साक्षी, बिल्कुल जो लोग कह रहे हैं कि यहाँ पे रैना होने चाहिए, मतलब अंकिता रैना, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो। क्या Ankita Raina is the correct answer, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question, in which sport is the equipment called antenna? Antenna किस दोस्तों खेल में यूज होता है ये आपको बताना है। वॉलीबॉल, बेसबॉल, बास्केटबॉल और हॉकी, किस खेल में आप लोगों ने देखा होगा कि एक शब्द सुनने को मिलता है एंटीना? टेनिस कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग यहाँ पे सबके अलग अलग आंसर आ रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो लोग टेनिस कह रहे हैं ना उनका गलत आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा वॉलीबॉल, जो लोग वॉलीबॉल कह रहे हैं। कैसे? अब देखिए कई बार आप लोगों ने वॉलीबॉल खेला भी होगा, है ना, तो आप लोगों ने देखा होगा नेट इस प्रकार से लगा होता है, ठीक है। फिर यहाँ पर देखोगे एक जो है स्टिक बंधी होती है, यहाँ पे स्टिक बंधी होती है ऐसे, ठीक है, यहाँ पर भी एक स्टिक बंधी होती है। अगर इसके बाहर से बॉल गया तो फिर वो फाउल है, ठीक है। इसी को हम लोग कहते हैं एंटीना। क्या कहते हैं? एंटीना कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। वॉलीबॉल में कितने प्लेयर होते हैं तो आपको ध्यान रखना है, वॉलीबॉल में जो है छह प्लेयर होते हैं। एक बार सवाल पूछा गया कि लिब्रो, लिब्रो शब्द जो है ये किससे संबंधित है, तो ये डेफिनेटली वॉलीबॉल से है। और लिब्रो जो देखिए छह प्लेयर होते हैं, अब मान लीजिए एक प्लेयर यहाँ पे खड़ा होगा, एक यहाँ पे होगा, एक यहाँ पे होगा, दो नेट के पास यहाँ पे होंगे और एक यहाँ पे होगा। तो ये सेंटर वाला होता है ना वो रहेगा लिब्रो, क्या रहेगा? लिब्रो, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। यहां करें who among the following won the prestigious Abhinandan Saroja national award in 2021। देखिए निम्नलिखित में से जो है किसने प्रतिष्ठित अभिनंदन सरोजा जो है राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 जीता था? सरोजा वैद्यनाथन, अपर्णा सतीसन, मृणालिनी साराभाई और अलारमेल वल्ली। किसने जीता था?
<clears throat> हाँ, लिब्रो सेंटर पे खेलता है। सात प्लेयर नहीं दोस्तों, छह प्लेयर होते हैं वॉलीबॉल में, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर बी अपर्णा, ठीक है, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा अपर्णा सतीसन। और ये डांस परफॉर्म करती हैं, कौन सा डांस परफॉर्म करती हैं? तो कुचिपुड़ी डांस। कौन सा? कुचिपुड़ी डांस परफॉर्म करती हैं। अभी देखिए कल एसएससी स्टेनोग्राफर में भी एक पूछा गया था, परसों पूछा गया था, वेम्पति चिन्ना सत्यम, वेम्पति चिन्ना सत्यम जो है ये किस डांस को परफॉर्म करते हैं? तो आपको आंसर करना था वहां पे कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी जो है ये आंध्र प्रदेश में परफॉर्म किया जाता है। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में किया जाता है। और ये एक क्लासिकल डांस है। कौन सा है? क्लासिकल शास्त्रीय नृत्य है, ये याद रखेंगे, लोक नृत्य ये नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। हाँ जी, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहाँ पे कह रहे हैं hydro electric power station generate electricity by using the force of water that falls into the turbine and spins the shaft. By rotating the shaft of turbine the potential energy of water converted into dash energy. इतना घुमा फिरा के दे दिया। सीजीएल में यही करेगा, आपको डराने के लिए ना इतना बड़ा क्वेश्चन, आप भी देखोगे थोड़ा सा लगेगा, डर सा लग जाएगा, है ना। लेकिन क्या बोल रहा है? कुछ नहीं बोल रहा है। वो बोल रहा है पावर प्लांट में जो है पानी गिरता है, एनर्जी जनरेट होती है। तो बताइए किस एनर्जी को किस एनर्जी में कन्वर्ट किया? सीधी सी बात है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। केमिकल, थर्मल, ग्रेविटेशनल और काइनेटिक, फटाफट से बताइए। यहाँ पे कह रहे सर थर्मल होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर काइनेटिक होना चाहिए। तो एक बात बताइए दोस्तों, जब पानी गिरेगा तो वो क्या करेगा? वो एनर्जी जब जनरेट कर रहा है तो किस फॉर्म में करेगा? काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में करेगा ना। देखिए यहाँ पे टरबाइन लगी है, ठीक है, टरबाइन लगी है। जो लोग इंजीनियरिंग किए होंगे वो तो बिल्कुल अच्छे से समझ जाएंगे, ठीक है। ये टरबाइन लगी, कोई सी भी टरबाइन हो सकती है, पार्सन टरबाइन जो भी होगी, ठीक है। अब यहाँ से पानी जो है यहाँ से गिर रहा है, ठीक है। पानी जब गिरेगा, ठीक है, ये पंखे पे गिरेगा, यहाँ पे इसके पास जो है हाइट पर है तो इसके पास है पोटेंशियल एनर्जी, मतलब एमजीएच है, ठीक है। जब ये गिरेगा, जैसे ही इस पे सरफेस पे गिरने की कोशिश करेगा, तब इसके अंदर क्या जाएगा? काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी, ठीक है। तभी तो आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जब बॉल को आप ऊपर फेंकते हो ऊपर, तो ऊपर सबसे ज्यादा हाईएस्ट पॉइंट पर क्या होता है? पोटेंशियल एनर्जी होती है। बट जैसे ही सरफेस पे आने की कोशिश करती है जब जमीन पे, तो हाईएस्ट क्या हो जाती है? Kinetic energy. तो काइनेटिक एनर्जी कन्वर्ट होगी, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़े, पोटेंशियल एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो गई? काइनेटिक एनर्जी में हो गई। चलिए अगला सवाल यहां पे पूछ रहे हैं, ये तो हो चुका काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। और अगला सवाल है, identify a way that does not does not prevent a non communicable disease from occurring in someone. देखिए कह रहे हैं किसी ऐसे तरीके की पहचान करें जो किसी गैर संचारी रोग का किसी अन्य में संक्रमण होने में होने से नहीं रोकता है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन या एडिक्वेट स्लीप, बैलेंस डाइट या हेल्दी डाइट, क्या होगा जल्दी से बताइए।
सभी लोग बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अभी तो बहुत ही उम्दा उम्दा क्वेश्चन करने हैं हमें, है ना। सीजीएल मेंस देने जा रहे हैं और ये एक चीज जरूर याद करके जाइएगा कि यहाँ पे कहीं ना कहीं ट्रिकी क्वेश्चन डेफिनेटली देखने को मिलेंगे, क्योंकि देखिए स्टेनोग्राफर में भी अभी देखने को मिले थे जहां पे जो बच्चों से बातें हुई हैं, ठीक है। यहाँ पे कह रहे सर ए ऑप्शन होगा, अंकिता कह रहे हैं, पोखिता भी कह रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पे जो लोग वन कह रहे हैं, तिरन्यन, अमित, आयुषी, ब्लड ट्रांसफ्यूजन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन देखिए यही दोस्तों नहीं रोकेगा, ऑब्वियसली बात है, नॉन कम्युनिकेबल। एडिक्वेट स्लीप ले रहे हैं तो दोस्तों ऑब्वियसली बात है यहाँ पर क्या करेंगे, प्रिवेंट करेंगे। बैलेंस डाइट, हेल्दी डाइट, ये सारी चीजें सही है, बट यहाँ पे ब्लड ट्रांसफ्यूजन नहीं होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। अगर किसी को बीमारी है और उसने ब्लड को ट्रांसफर कर दिया तो ये थोड़ी बीमारी को रोक पाएगा, ऑब्वियसली बात है, उसकी ब्लड से उसकी ब्लड में चला गया है ना, तो ये तो नहीं रोक पाएगा। बाकी ये सब तो हो फैलने नहीं देंगे। अब कोई सो रहा है एडिक्वेट स्लीप तो उसको थोड़ी बीमारी हो जाएगी, या फिर कोई बैलेंस डाइट ले रहा है, हेल्दी डाइट, तो ये याद रखिएगा। अगला question, what is the width of the tennis court for double. देखिए डबल के टेनिस कोर्ट की चौड़ाई कितनी होती है? तेरह दशमलव पांच सात मीटर, नौ मीटर, बारह मीटर और दस दशमलव नौ सात मीटर। कुछ इस प्रकार से आजकल दोस्तों सवाल देखने को मिला है। आप लोगों से जो है यहाँ पे ग्राउंड या फिर जो कोर्ट्स होते हैं उनके मेजरमेंट पूछे जाते हैं। फटाफट बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ठीक है थर्टीन पॉइंट थर्टीन पॉइंट कह रहे हैं, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, टेन पॉइंट नाइन सेवन मीटर होगा। क्या होगा, टेन पॉइंट नाइन सेवन। आप लोगों ने टेनिस ग्राउंड देखा होगा, कुछ इस प्रकार से टेनिस ग्राउंड दिखता है। क्या इस प्रकार से टेनिस ग्राउंड दिखता है, ठीक है। यहाँ पे लगा होता है नेट, ठीक है। तो आपसे पूछा जाता है कि बताइए इसकी लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है, तो ये हो गई कितनी, टेन पॉइंट थ्री सेवन मीटर, ठीक है, टेन पॉइंट थ्री सेवन मीटर, और ये हो जाएगी ट्वेंटी थ्री अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी थ्री पॉइंट सेवन मीटर, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, टेन पॉइंट टेन इंटू ट्वेंटी थ्री इसका जो है कोर्ट होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, identify the group of the periodic table to which iron belong. देखिए कह रहे हैं आवर्त सारणी के उस वर्ग की पहचान कीजिए जिससे लोहा संबंधित है। ग्रुप एट, ग्रुप सिक्स, ग्रुप फाइव और ग्रुप सेवन, कौन से ग्रुप से संबंधित हैं? सभी लोग बताएंगे यहाँ पे क्या होगा। यहाँ पे अभी तक नहीं आया है, चलिए कोई बात नहीं। अब देखिए यहाँ पे हम लोग ट्रिक पढ़े, एक ट्रिक याद किए थे, ठीक है। देखिए यह है आवर्त सारणी, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं पीरियोडिक टेबल, कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है पीरियोडिक टेबल, ठीक है। ये देखिए वन ग्रुप है, ये टू ग्रुप है, ये three four five six seven eight nine ऐसे करके है, ठीक है। यहाँ पे एटीन है, ठीक है। हमसे पूछ रहे आयरन, आयरन मतलब एफ ई है ना, एफ ई, ठीक है, ये पूछ रहे, एफ ई पूछ रहे। तो अब यहां से देखिए, यहां से यहां तक की ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं याद करने की, ठीक है, यहां से यहां तक की ट्रिक ध्यान से सुनिएगा। साइंस टीचर वेरी क्रूअल, मांगे फी कोई नहीं, कोई नहीं, कॉपर जिंक, ठीक है, ये ट्रिक है, ठीक है। साइंस टीचर वेरी क्रूअल, मांगे फी कोई नहीं, कॉपर जिंक, ऐसे याद कर लीजिए। अब देखिए साइंस कहां पर आएगा, साइंस आता है तीसरे पे, क्योंकि पहला दूसरा छोड़ दिया मैंने आपको, यहां पे याद करने की ट्रिक बताई है, ठीक है। पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा और ये छठवां आ रहा है, तो आयरन पे क्या आ रहा है, छठवां आ रहा है, राइट। तो छठवां ग्रुप का होना चाहिए। आप लोग क्या बोलते हैं कि आठवें ग्रुप का होगा, किसका होगा? तो अभी देखिए, अब आप कहोगे छठवें ग्रुप का है, ठीक है, लेकिन दोस्तों यहां से हम लोगों ने स्टार्ट किया था, तो एक और दो यहां पर भी तो है, तो यहां ग्रुप की काउंटिंग तो हम यहां से करेंगे ना, तो यहां से काउंटिंग करेंगे तो कैसे आएगा, एक और दो, तो यहां से काउंट करेंगे तीन चार पांच छह सात और आएगा आठ, ठीक है। हमने तो यहां से यहां तक की ट्रिक बताई, लेकिन एक और दो ये भी तो है, तो इसको काउंट करेंगे तीन चार पांच छह, तीन से काउंट करेंगे तो आठवें नंबर पे आएगा, तो ये आठवां ग्रुप हो जाएगा, एट्थ ग्रुप हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखेगा, ठीक है। फिर से पढ़ लीजिए, साइंस टीचर वेरी क्रूअल, मांगे फी कोई नहीं, कॉपर जिंक, मतलब स्कैंडियम टाइटेनियम वेनेडियम क्रोमियम, फिर manganese iron cobalt nickel copper zinc, ऐसे याद कर लीजिए, हो गया याद। साइंस टीचर वेरी क्रूअल, मतलब जो आपका साइंस टीचर है वो बड़ा ही खतरनाक है, मतलब मतलब वो है रूड है, ठीक है, क्रूअल। मांगे फीस, हमेशा फीस मांगता रहता है, मांगे फीस कोई नहीं, हम कोई नहीं फीस नहीं देंगे, हम उसको क्या देंगे, कॉपर जिंक, याद हो जाएगा। चले आगे, चलिए I guess आपको ट्रिक याद हो गई होगी, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, which is the modified form of the game volleyball. कह रहे हैं वॉलीबॉल खेल का जो है संशोधित रूप कौन सा है, टर्फ वॉलीबॉल है, सॉफ्ट वॉलीबॉल है, बीच वॉलीबॉल है, या फिर रोड वॉलीबॉल है। क्या होगा करेक्ट आंसर, जल्दी जल्दी से, ठीक है। तो आप लोगों ने कई बार देखा होगा, यहां पे एक शब्द सुना होगा बीच वॉलीबॉल। जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, उनका बिल्कुल करेक्ट है, बीच वॉलीबॉल, ठीक है। बीच कहां पे खेला जाता है, बोले बीच में, बीच में किसके, समुद्र के, तो समुद्र, समुद्र का किनारे को बीच कहते हैं। बताइए ऐसा तो कॉन्सेप्ट है, ये है भाई समुद्र, ठीक है। समुद्र के किनारे पे लगा देंगे क्या यहाँ पे नेट और बना देंगे एक ग्राउंड, ठीक है। ग्राउंड पे खेला जाएगा वॉलीबॉल, ठीक है। यहाँ पे वॉलीबॉल सिर्फ दो ही खिलाड़ी खेलते हैं, है ना, सिंगल रहे यहाँ पे सिंगल या तो डबल होता है, तो आपको ध्यान रखना है। तो ये वॉलीबॉल, बीच वॉलीबॉल, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, Who among the following is the author of the book five point someone? देखिए निम्नलिखित में से कौन जो है फाइव पॉइंट समवन पुस्तक के लेखक हैं? दुर्जोय दत्त, चेतन भगत, रविंदर सिंह और अमीश त्रिपाठी। कौन है? फटाफट से सभी लोग बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ पे कह रहे सर चेतन भगत, चेतन भगत, तो जो लोग चेतन भगत कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चेतन भगत ने अपनी उपन्यास की शुरुआत जो है इसी से की थी, फाइव पॉइंट सेवन से ही की थी, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं इनकी जो है three mistakes of my life, three mistakes of my life भी इन्हीं की पुस्तक है, ठीक है। रेवोल्यूशन 2020, कौन सी? रेवोल्यूशन 2020 इनकी पुस्तक है, ठीक है। फिर one night at call centre, one night at call centre, ठीक है। फिर उसके बाद one arranged murder, one arranged murder, ये इनकी फेमस पुस्तकें हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, विच एल्गी प्रोड्यूसेस अगर, ठीक है, कौन सा शैवाल जो है एगर पैदा करता है? क्या वो ग्रेसिलेरिया है, क्लोरेला है, या सरगेसम है, या फिर एल्गिन है? कौन सा होगा? सभी लोग बताएंगे फटाफट से। क्लास कब तक चलेगी? क्लास दोस्तों आठ बजे तक चलेगी, ठीक है। और हम लोग यहाँ पर दोस्तों जो है सारे सीजीएल लेवल के क्वेश्चन कर रहे हैं, वो भी मेंस लेवल के, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग जो है दोस्तों ज्यादा दिन बचे नहीं है, पच्चीस तारीख से आपके एग्जाम है, ठीक है। तो ट्राई करेंगे कि वो सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हो जो वीकेंड में हम लोग कर सके, ठीक है। बाकी SSC cgl के लिए मैं आपको बताना चाहूंगा, SSC cgl के लिए जो है दो हज़ार चौबीस प्री, ठीक है, प्री मतलब टीयर वन, टीयर वन के लिए हम लोग करेंगे मंडे से क्लास। आप लोग मंडे नोट डाउन कर लीजिए, दोपहर को दो बजे से तीन बजे करेंगे। जो भी टारगेट कर रहे हैं SSC cgl 2024 को, तो वो जुड़ सकते हैं मंडे टू फ्राइडे दोपहर को दो से तीन बजे, ठीक है। यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं सरगेसम, उनका गलत हो जाएगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ग्लेसिलेरिया, ठीक है। क्या होगा? ग्रेस, यहाँ पे ग्रेसिलेरिया करेक्ट आंसर होगा। आपके एग्जाम में पूछा गया कि एल्गी जो है ये किस फाइलम को बिलोंग करता है, तो ये थैलोफाइटा को करता है। किसको करता है? थैलोफाइटा को करता है, ठीक है। एल्गी को हम लोग हिंदी में कहते हैं शैवाल, ठीक है। अगर हम बात करें एल्गी के अध्ययन को कहा क्या जाता है, तो हम लोग कहते हैं फेकोलॉजी। क्या कहते हैं? फेकोलॉजी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए पूछा जाता है कि ग्रीन एल्गी जो होती है उसका नाम क्या है, तो उसको हम कहते हैं क्लोरोफाइसी। क्या कहते हैं? क्लोरोफाइसी, ठीक है। फिर कहते हैं रेड एल्गी, जो लाल शैवाल होता है इसको हम क्या कहते हैं? रोडोफाइसी। क्या कहते हैं? रोडोफाइसी। ये आपके एग्जाम में पूछा गया है, रोडोफाइसी ये पूछा गया था आपके एसएससी सीएचएसएल में, ठीक है। फिर उसके बाद आपसे पूछते हैं ब्राउन एल्गी, जो भूरा शैवाल होता है उसको क्या कहा जाता है? उसको कहते हैं फेओफाइसी। क्या कहते हैं? फेओफाइसी कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। For what discovery was Jan Evangelista Purkinje known as? देखिए पुरकिंजे आप लोगों को शॉर्ट फॉर्म में दे दिया जाता है जेई पुरकिंजे, ठीक है, इन 1839, जे जहां पे जेई पुरकिंजे ने अठारह सौ उनतालीस में की गई खोज के लिए जाने जाते हैं। Proposed a lipid bilayer membrane, discovered plasma membrane, membrane, coined the term protoplasm और डिस्कवर्ड द न्यूक्लियस। जल्दी से बताइए यहाँ पे जेई पुरकिंजे जो हैं ये किसके लिए जाने जाते हैं? कह रहे सर सी ऑप्शन करेक्ट होना चाहिए। ओके, बाकी लोग जो लोग सी ऑप्शन सी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ये ध्यान रखिएगा। C answer very good, Jhansi, ASR और फिर रिंकिया, कौन है? रिंकिया, ओके चलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा कॉइंड द टर्म प्रोटोप्लाज्म, ठीक है। अब देखिए सेल की बात अगर आती, सेल की खोज किसने की थी? तो ये रॉबर्ट हुक ने। किसने? रॉबर्ट हुक ने किया था। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि कब किया था, तो सोलह सौ पैंसठ में, ठीक है। अगर देखिए सेल के अंदर होता है न्यूक्लियस, जिसको हिंदी में हम लोग कहते हैं नाभिक, ठीक है। न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने। किसने किया था? रॉबर्ट ब्राउन ने खोज किया था। और रॉबर्ट ब्राउन ने कब किया था? तो अठारह सौ इकतीस में। कब किया था? अठारह सौ इकतीस में। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया है। सेल का जो अध्ययन होता है, मतलब स्टडी होती है, इसको हम लोग साइटोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? साइटोलॉजी कहते हैं। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, In 1838, who published an article discussing the structure and the origin of a plant cell? देखिए 1838 में जो है किसी ने पादप कोशिकाओं की संरचना और जो है उद्भव पर जो है एक विमर्शित एक लेख प्रकाशित किया था। Robert Brown, Rudolf Virchow, Matthias Schleiden और अल्बर्ट वॉन कोलिकर। फटाफट से बताइए यहाँ पे, यहाँ पे सबके अलग अलग आंसर आ रहे हैं। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा करेक्ट आंसर यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, उनका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ए नहीं होगा, यहाँ पे सी होगा। क्या होगा? C option, Matthias Schleiden correct answer होंगे। देखिए अल्बर्ट वॉन कोलिकर ये दोस्तों किसकी डिस्कवरी की थी इन्होंने? माइटोकॉन्ड्रिया की। किसकी? माइटोकॉन्ड्रिया की की थी। और माइटोकॉन्ड्रिया को ही कहा जाता है power house of the cell. क्या कहते हैं? Power house of the cell कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, In which year was the Indian Football Association established? भारतीय फुटबॉल संघ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ये कल क्वेश्चन स्टेनोग्राफर में पूछ लिया गया है, जो मैं आपके लिए सीजीएल टीयर 2 लेके आया हूं। 1853, 1873, 1883 और 1893 कब हुई थी बताइए? ऐसा पूछ लिया गया था आप लोगों से क्वेश्चन।
यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए, ठीक है, करेक्ट आंसर जो लोग कह रहे हैं होना चाहिए 1893। यहाँ पे पायल ने कहा है, ओके, करेक्ट आंसर क्या होगा? 1893 इज द करेक्ट आंसर होगा, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फीफा देखिए 2022 में हुआ था, तो फीफा से रिलेटेड आपका करंट अफेयर पूछा जा सकता है SSC CGL टीयर 2 में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, What is the term that sums up the biotic and abiotic factor in the surrounding of an organism? Simple सा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है किसी जीव के परिवेश और परिवेश में जैविक और अजैविक कारकों को दर्शाता है? हैबिटेट, इकोलॉजी, पॉल्यूशन या फिर एनवायरनमेंट। क्या होगा यहाँ पे? फटाफट से यहाँ पे, और दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया एक बार फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर, बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट में आपको बायोटिक और अबायोटिक दोनों देखने को मिलेंगे। बायोटिक होता है लिविंग बींग्स, ठीक है, जैसे कि ह्यूमन हो गए, एनिमल हो गए, प्लांट हो गए। अबायोटिक होता है नॉन लिविंग, जैसे माउंटेन हो गए, ठीक है, चेयर हो गई, टेबल हो गई, ये सब क्या है? अबायोटिक, ठीक है। अगला question, part 17 of the Indian constitution deal with, देखिए भारतीय संविधान का भाग जो 17 है वो किससे संबंधित है? Special provision for S C S T, election commission, emergency provision या ऑफिशियल लैंग्वेज। एलिमिनेशन भी आप लगा सकते हो। फटाफट से बताइए यहाँ करेक्ट आंसर क्या होगा। सभी लोग बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑफिशियल लैंग्वेज, ऑफिशियल लैंग्वेज, उनका बिल्कुल करेक्ट है। डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। देखिए इलेक्शन कमीशन किसमें आता है? भाग 15 में आता है। किसमें आता है? 15 में आता है, ठीक है। कई बार आपसे पूछा जाता है इमरजेंसी, इमरजेंसी किसमें आती है दोस्तों? इमरजेंसी भाग 18 में आती है क्या? फटाफट से बताइए। इमरजेंसी भाग 18 में, भाग 17 में तो आपने बताया कि ये आता है आपका ऑफिशियल लैंग्वेज, ठीक है। भाग 20 में आता है क्या? अमेंडमेंट, ठीक है, संशोधन। अमेंडमेंट अगर आपसे पूछ लिया जाए तो आपको ध्यान रखना है वो किसमें आ जाएगा? भाग 20 में आ जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। 15 में इलेक्शन कमीशन, इमरजेंसी 18 में, 17 में ऑफिशियल लैंग्वेज और आ, फिर उसके बाद 20 में जो है अमेंडमेंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, which among the following is not, देखिए is not a component of monetary policy in India. निम्नलिखित में से कौन सा भारत में मौद्रिक नीति का एक घटक नहीं है? Repo rate, moral suasion, credit rationing और पब्लिक डेट। कौन सा होगा यहाँ पे? यस, गुड मॉर्निंग, फटाफट से आंसर करते हुए चलेंगे। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ? जी हाँ, ठीक है, करेक्ट आंसर बिल्कुल जो लोग कह रहे हैं मोर नहीं, मोरल सुआसन नहीं होगा, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? पब्लिक डेट, सार्वजनिक ऋण जो है वो करेक्ट आंसर होगा। वेरी गुड, अमित का करेक्ट है, पीएससी बिल्कुल करेक्ट है आपका आंसर। जो लोग कह रहे हैं डी ऑप्शन उनका बिल्कुल करेक्ट होगा, पब्लिक डेट क्या होगा? Public debt is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा देखिए, मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर आपको मॉनेटरी टूल मिलेंगे, ठीक है, मॉनेटरी टूल जैसे कि repo rate, reverse repo rate, ठीक है, फिर उसके बाद cash reserve ratio, statutory liquidity ratio, इन सबको कंट्रोल किया जाता है किसके द्वारा? आरबीआई के द्वारा। आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी को हैंडल करती है, ठीक है, आप लोग को ये हमेशा याद रखना है। अगर फिस्कल पॉलिसी पॉलिसी पूछा जाए, फिस्कल पॉलिसी, तो ये कौन करती है? फाइनेंस मिनिस्ट्री करती है। कौन करती है? फाइनेंस मिनिस्ट्री, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, कई बार आपसे कहते हैं क्वेश्चन में कि जो है आरबीआई फिस्कल पॉलिसी को करती है या नहीं करती, तो आपको याद रखना है नहीं करती है, वो मॉनेटरी पॉलिसी करती है, ठीक है। चले आगे, अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा। देखिए, Rhythm Sangwan seen in the news recently, she is related to which sport? देखिए रिदम सांगवान जो है हाल ही में जो है खबरों में देखी गई है। ये दोस्तों ये किस खेल से संबंधित है? कबड्डी, रेसलिंग, शूटिंग और रनिंग। तो दोस्तों इन्होंने जो है एक टीम के साथ मिलकर गोल्ड मेडल भी जिताया था, और वो टीम कौन सी थी वो आप बताएंगे फटाफट से, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा रिदम सांगवान जो है ये शूटिंग से संबंधित है। किससे है? निशानेबाजी से संबंधित है। वेरी गुड पोखिता, प्रियांशी, आप करेक्ट आंसर हो शूटिंग, ठीक है। आप लोगों के एग्जाम में अभी देखिए कल एसएससी के एसएससी स्टीनो में पूछा गया था आप लोगों से कि लिम्बाराम, लिम्बाराम जो है ये किस खेल से संबंधित है? तो ये है आर्चरी, ठीक है, तीरंदाजी से है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ठीक है। जैसे आप लोगों से इससे पहले जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा था गाटो सारो, गैटो सारो जो है किससे संबंधित है? बैडमिंटन से थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, dash is also known as the Bismarck of India. Simple सा क्वेश्चन, डैश को भारत के बिस्मार्क के रूप में भी जाना जाता है। महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू और भगत सिंह। किसको कहा जाता है बिस्मार्क ऑफ इंडिया? यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएंगे? करेक्ट आंसर जो लोग कह रहे हैं यहाँ पे सरदार वल्लभ भाई पटेल, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को दोस्तों ये सरदार की उपाधि मिली थी बारडोली सत्याग्रह से। किससे? बारडोली सत्याग्रह से। बारडोली सत्याग्रह कब हुआ था जल्दी से बताएंगे सभी लोग। क्या वो 1928 में हुआ था? अगर हुआ था तो ठीक है, नहीं हुआ था तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को आयरन मैन ऑफ इंडिया भी कहते थे। क्या कहते थे? Iron man of India. और इनके जन्मदिन पर जो है इकतीस अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है क्या? यूनिटी डे, मतलब एकता दिवस मनाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। और इन्हीं के नाम पर जो है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बनी है, जो कि विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति है, ठीक है, 182 मीटर उसकी हाइट है। र, जो है यहाँ पर राम सुथार ने उसको डिजाइन किया है, ठीक है, राम सुथार। और कहाँ पर है तो ये आपको ध्यान रखना है, स्टैच्यू वो आपको मिलेगा नर्मदा नदी के किनारे। कौन सी नदी किनारे? नर्मदा नदी किनारे। और केवड़िया गांव में, किस गांव में? केवड़िया गांव में, और गुजरात राज्य में, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े।
यस, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ही रहा। Who wrote the book Poverty and Un-British Rule in India? Simple सा क्वेश्चन है। Poverty and Un-British Rule जो है इन इंडिया पुस्तक किसने लिखी है? जवाहरलाल नेहरू, दादा भाई नारोजी, रविंद्रनाथ टैगोर और राजा राम मोहन रॉय। क्या होंगे? और जिन्होंने अभी तक दोस्तों फटाफट से लाइक नहीं किया तो जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका दादा भाई नारोजी, जिनको ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से भी जानते हैं हम लोग, ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से भी जानते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। और दादा भाई नारोजी पहले पारसी थे, he was the first Parsi, ठीक है, जिन्होंने आईएनसी की अध्यक्षता की थी। कब किया था? 1886 में किया था, कोलकाता सेशन। टोटल वैसे इन्होंने जो है तीन सेशन की अध्यक्षता की है, एक तो 1886, 1893 और जो है 1906, 1906, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपके लिए, national horticulture mission was launched in dash. राष्ट्रीय बागवानी मिशन डैश में शुरू किया गया था। Ninth five year plan, tenth five year plan, eleventh five year plan या फिर twelfth five year plan. National horticulture mission किस में शुरू किया गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। फटाफट बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो मैं आपको बताना चाहूंगा, हम्म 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 बिल्कुल जो लोग कह रहे हैं यहाँ पे होना चाहिए ऑप्शन नंबर 1886 टू 1893, बहुत बढ़िया। जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए टेंथ, तो उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे tenth five year plan. Ninth नहीं होगा। जो लोग यहाँ पे नाइन्थ कह रहे हैं उनका गलत हो जाएगा, जो लोग कह रहे हैं टेंथ उनका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। टेंथ कब से कब तक चला था? 2002 से लेके 2007 तक चला था, ये भी आपको ध्यान रखना है। जैसे अभी कल एसएससी स्टीनो में आपसे पूछा गया कि गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ जो है किसका मेन उद्देश्य था, कौन सी पंचवर्षीय योजना का, तो आपको याद रखना है फिफ्थ फाइव ईयर प्लान का, ठीक है, ये याद रखिएगा। कई बार पूछा जाता है कि गाडगिल योजना किस मॉडल को, किस पंचवर्षीय योजना को कहा जाता है, गाडगिल योजना, तो आपको ध्यान रखना है वो तीसरी पंचवर्षीय योजना है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन भी आप लोग से एग्जाम में पूछते हैं, या फिर पूछेंगे कि पहली जो पंचवर्षीय योजना थी उसका मेन उद्देश्य क्या था, एग्रीकल्चर था। दूसरी का क्या उद्देश्य था, तो इंडस्ट्री था। पहली किस पे बेस थी, तो हैरोड डोमर मॉडल पे। दूसरी किस पे बेस थी, तो पीसी महालनोबिस मॉडल पे। तो ऐसे क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए, Which among the following port is also known as the gateway of Eastern India? कह रहे हैं इनमें से किस पतन को जो है पूर्वी भारत का प्रवेश द्वार के नाम से भी जाना जाता है? Ennore port, Tuticorin port, Haldia port और वी ओ चिदम्बरम पोर्ट। क्या होगा फटाफट से सभी लोग बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए।
यहाँ पे ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाए? करेक्ट आंसर होगा हल्दिया पोर्ट, ठीक है। हल्दिया पोर्ट आपको कहां पर मिलेगा? वेस्ट बंगाल में मिलेगा और इसको कहा जाता है गेटवे ऑफ ईस्टर्न इंडिया, ठीक है, हल्दिया पोर्ट। देखिए आपसे पूछेंगे कि दक्षिण भारत में सबसे दक्षिणतम जो है बंदरगाह कौन सा है, तो वह है ट्यूटिन कोर, ट्यूटीकोरिन, ठीक है, सदर्न मोस्ट पोर्ट कहा जाता है, southern most port Tuticorin port है जो कि आपको तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। कहाँ पे? तमिलनाडु में, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। आप लोगों से लास्ट एग्जाम में SSC cgl में पूछा गया था कि डीपेस्ट, डीपेस्ट पोर्ट कौन सा है भारत का, तो आपको वहां पे कहना था विशाखापट्टनम। क्या? विशाखापट्टनम कहना था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़े। अगला सवाल आपके लिए, who determine the centre state financial relation from the following. कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन केंद्र राज्य वित्तीय संबंध निर्धारित करता है? क्या वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल है, प्लानिंग कमीशन है या फाइनेंस कमीशन है? क्या होगा करेक्ट आंसर? चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाए? करेक्ट आंसर होगा आपका फाइनेंस कमीशन। अच्छा, फाइनेंस कमीशन जो है किस अनुच्छेद में आता है? तो अनुच्छेद 280 में आता है। किसमें? 280 में। अभी फाइनेंस कमिश्नर कौन है ये भी पूछा जाता है, तो एन के सिंह है। कौन है? एन के सिंह है। कौन से नंबर के हैं? तो ये फिफ्टींथ नंबर के हैं, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अच्छा, कई बार पूछा जाता है प्लानिंग कमीशन का गठन कब हुआ था? प्लानिंग कमीशन का गठन हुआ था 1950 में और इसको खत्म कब कर दिया गया था? 2014 में। प्लानिंग कमीशन के जो चेयरमैन होते थे वो कौन होते थे? प्रधानमंत्री, ठीक है। तो पहले जो है इसके चेयरमैन कौन थे? जवाहरलाल नेहरू जी। और याद रखिएगा प्लानिंग कमीशन ने ही पंचवर्षीय योजना की शुरुआत की थी उन्नीस सौ इक्यावन में, इसकी जगह ली गई थी दोस्तों नीति आयोग के द्वारा, ठीक है। 2015 में आया नीति आयोग। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Which article of the Indian Constitution is related to the joint session of parliament? भारतीय संविधान का जो है कौन सा अनुच्छेद संसद के संयुक्त सत्र से संबंधित है? 108, 110, 280 और 370। फटाफट बताइए यहाँ पे, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी से बताएंगे। यहाँ पे 108, 108 कह रहे हैं, करेक्ट आंसर होगा 108। ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि 110 किससे संबंधित है? 110 है मनी बिल से, ठीक है, धन विधेयक से संबंधित है, ठीक है। 280 किससे? अभी फाइनेंस कमीशन से हम लोगों ने बात की, मतलब फाइनेंस कमीशन से हम लोगों ने बात नहीं की, हम लोगों ने बात किया कि फाइनेंस कमीशन 280 में है, ठीक है। फिर उसके बाद 370 जो है आपको पता है हटा दिया गया 2019 में, जिसके तहत स्पेशल स्टेट का दर्जा दिया गया था जम्मू कश्मीर को। अगला question, dash was not in the Lal Bal Pal the Triumvirate in India who advocate the Swadeshi movement. Dash Bharat में स्वदेशी आंदोलन की जो है वकालत करने वाली त्रिमूर्ति लाल बाल पाल में शामिल नहीं थे। बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, लाल बहादुर शास्त्री और लाला लाजपत राय। जिसमें लाल बाल पाल आ रहा हो उसको हटा दीजिए, बाकी को यहाँ पे टिक लगा दीजिए, ठीक है। तो बोले सर यहाँ पे बाल तो आ रहा है तो इनको रहने देते हैं टिक लगाने को, पाल यहाँ पर आ रहा है तो इनको भी रहने देते हैं, यहाँ पे लाल आ रहा है तो ये लाल बा, लाल बाल पाल हो गए, ये इनमें लाला आ रहा है तो इनको टिक लगा देते हैं, लाला लाजपत राय, ठीक है, कि लाल बहादुर शास्त्री।
आपसे क्या पूछा है? बोले लाला लाजपत राय। अच्छा तो बोले तो यार यहाँ पे तो गलती हो गई है ना, हमने तो लाल लगा के लाल को कर दिया था, तो यहाँ तो लाला हो गए, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे जो आपको यहाँ पे जल्दबाजी में गलतियां कर देते हैं, ठीक है। तो लाल बहादुर शास्त्री जो है नहीं होंगे, क्योंकि लाल बहादुर शास्त्री बाद में आए थे, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन हो जाएंगे, कहा गया यहाँ पे लाल बहादुर शास्त्री नहीं होंगे, लाला लाजपत राय जी होंगे, ठीक है। लाला लाजपत राय आपको याद होगा 1928 में जब स्ट्राइक कर रहे थे साइमन कमीशन के खिलाफ, ठीक है, तब इनको जो है दोस्तों यहाँ पे जो है लाठी चार्ज में इनकी मृत्यु भी हो गई थी, ठीक है। तो कौन कौन हो जाएंगे यहाँ पे? बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्रपाल और लाला लाजपत राय, ठीक है, याद रखेंगे। आगे बढ़े, चले आगे, ठीक है। बोले सर इसने तो सबको लाल कर दी, ठीक है, हंसी मजाक की बात है। आगे बढ़ते हैं, अगला question, what is the IMF primary objective? देखिए आईएमएफ का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? क्या the promotion of financial stability, monetary cooperation, या फिर the fixation of the value of the world currencies, the promotion of free trade, the promotion of its policies in certain countries around the world. क्या होगा करेक्ट आंसर? यस आयुषी बिल्कुल सही बोल रहे हैं, Lal Bahadur was the first person जिनको भारत रत्न मिला था पोस्ट, ठीक है, मरणोपरांत, बिल्कुल सही बता रहे हैं। यहाँ पर sir A option, A option correct answer यहाँ पे क्या हो जाएगा? A option, the promotion of financial stability and monetary policy जो है आईएमएफ का काम है, ठीक है, इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है। आईएमएफ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वॉशिंगटन में है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगला question, Rabindranath Tagore Jayanti celebrate in 2023 mark the dash birth anniversary. देखिए हाल ही में जो है रविंद्रनाथ टैगोर जयंती जो है 2023 मनाई गई थी, तो वो कौन सी जयंती थी, कौन से नंबर की? एक सौ बासठ, एक सौ उनसठ, एक सौ इकसठ और 160। अगर आपको पता है इनका जन्म कब हुआ था तो आप उससे दोस्तों लगा सकते हैं, ठीक है, काउंटिंग कर सकते हैं, लेकिन नहीं पता है तो फिर तो दिक्कत वाली बात हो जाएगी। बोले सर 159 होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे 162 हो जाएगा। अच्छा इनका जन्म हुआ कब था? क्या 1861 में हुआ था? 61 में, ठीक है, और अभी चल रहा है 2023, तो 23 साल तो ये हो गए, बीच में 100 साल हो गए, ठीक है, फिर यहाँ पे कितने बच्चे 39 हो गया, क्या 39 हो गया, तो 100 और 30, 130 और 20, 150 और 9 3 12, तो 162 आ जाएगा। काउंट कर लीजिएगा, 1861 में उनका जन्म हुआ था, ठीक है। चले, अगर पता होता तो, अगर नहीं पता है तो फिर तो डायरेक्टली दोस्तों टिक ही लगाना पड़ेगा, याद होना चाहिए। अगर नहीं पता था, आपको ये पता है उनका जन्म कब हुआ था, तो आप आसानी से टिक लगा सकते थे। अगला question, which of the following article of the constitution of India deal with the annual financial statement. अभी हम लोगों ने किया था भारत के जो संविधान का निम्नलिखित में से आ, कौन सा अनुच्छेद जो है वित्तीय विवरण, वित्तीय विधेयक से संबंधित है? 214, 110, 112, 160, फटाफट बताइए।
यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे आर्टिकल 112, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या होगा? 112 करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। Call money rate is and, देखिए मांग मुद्रा दर क्या है? RBI commercial bank transaction rate, short term inter bank transaction rate, short term customer bank transaction rate या overdraft rate. Call money rate क्या है वो आपको बताना है। जल्दी जल्दी से आंसर करते हुए चलेंगे, फिर इसके बाद हम लोग रैपिड फायर राउंड भी करेंगे। यहाँ पे जी हाँ, जो लोग कह रहे हैं होना चाहिए ऑप्शन नंबर, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू होगा, short term inter bank transaction rate होता है कॉल मनी रेट, ठीक है। बी ऑप्शन होगा, सी नहीं होगा। पीएससी का करेक्ट आंसर है, लेकिन डाउट कर रहे हैं पीएससी, जयंत का करेक्ट है, ठीक है, बहुत बढ़िया। जैसन का करेक्ट है, आयुषी भी डाउट कर रहे हैं, मतलब सब डाउट ही कर रहे हैं, अपने ऊपर ही डाउट कर रहे हैं, वाह सही है, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा? अल्पकालिक अंतरबैंक जो है लेन देन दर को कहा जाता है कॉल मनी रेट, ठीक है, मांग मुद्रा दर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है the fundamental duty enshrined in our constitution are borrowed from which country, ठीक है। हमारे संविधान में जो है निहित मौलिक कर्तव्य जो है किस देश से लिए गए? यूएसए, यूएसएसआर, कनाडा और फ्रांस। कहां से लिया गया है? जल्दी जल्दी से बताएंगे। अब हम लोग रैपिड फायर राउंड करने वाले हैं। बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? यूएसएसआर। जो लोग ऑप्शन नंबर बी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट होगा, जिसको आप रशिया कहा जाता है। वहीं से हम लोगों ने मौलिक कर्तव्य लिए थे, वहीं से हमने पंचवर्षीय योजना मतलब फाइव ईयर प्लान भी लिए हैं यूएसएसआर से, ठीक है। चलिए दोस्तों यहाँ पर अब बचा है दोस्तों, यहाँ पे 25 मिनट बचे हैं और, तो फटाफट से सभी लोग बताएंगे हाउ इज द जोश। अगर आप तैयार हैं रैपिड फायर राउंड के लिए तो फटाफट से यस टाइप करिए, जहां पर हम लोग करेंगे क्वेश्चन ज्यादा और एक्सप्लेनेशन कम। फटाफट से एक बार यस टाइप करेंगे और आंसर आंसर करते हुए चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे ठीक है, यस यस, चलिए बढ़ते हैं। तो हम लोग पहले क्वेश्चन के साथ, पहला क्वेश्चन रैपिड फायर राउंड के लिए आपके स्क्रीन पर ये रहा। यहाँ पे पूछ रहे हैं Dilwara temple is located at dash. देखिए दिलवारा मंदिर जो है वो किस स्थान पर स्थित है? क्या वो जैसलमेर में है, सिरोही पे है, माउंट आबू में है या फिर श्री महावीर जी पर है? फटाफट से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। जी हाँ, यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं कि माउंट आबू माउंट आबू होना चाहिए तो उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा जाएगा यहाँ पे? माउंट आबू करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। राजस्थान में आपको देखने को मिलेगा अरावली रेंज पे माउंट आबू एक हिल स्टेशन है, वहां पर आपको दिलवारा मंदिर मिलेगा जो कि एक जैन टेम्पल है। अगला सवाल, The All India Football Federation AIFF has declared June 23 as the AIFF Grassroots Day to honor whom? देखिए कह रहे हैं अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ने जो है किसके सम्मान में 23 जून को AIFF grassroot घोषित किया? चूनी गोस्वामी, श्याम थापा, प्रदीप कुमार बनर्जी और मोहम्मद सलीम। किसके जो जल्दी से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। हाँ पिछले का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, यहाँ पर बताएंगे करेक्ट आंसर क्या होगा।
ठीक है, चलिए यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं होना चाहिए आपका ऑप्शन नंबर सी, उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। प्रदीप कुमार बनर्जी, क्या हो जाएंगे? प्रदीप कुमार बनर्जी करेक्ट आंसर होंगे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि इस बार संतोष ट्रॉफी जो हुई थी, ठीक है, संतोष ट्रॉफी ये भी फुटबॉल से संबंधित है, ये किसने जीती थी? तो आप कहोगे कर्नाटका ने जीती थी। किसने? कर्नाटका ने जीती थी। किसको हराया था? तो मेघालय को हराया था, ठीक है, किसको? मेघालय को हराया था। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, dash is cold and dry wind, dash एक ठंडी और शुष्क पवन है, हरिकेन, टोर्नेडो, बोरा और साइक्लोन। कौन सी है दोस्तों ऐसी पवन जो कि ठंडी है और सूखी है, शुष्क है? यहाँ पे, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बोरा। क्या बोला जाता है? बोरा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। हरिकेन और देखिए साइक्लोन, देखिए साइक्लोन तो एश, एशिया में बोला जाता है, सेंट्रल वाले पार्ट में, ठीक है। हरिकेन भी वही वाला पार्ट हुआ, हरिकेन को अमेरिका में हरिकेन साइक्लोन को बोलते हैं, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना। तो बोरा जो है ये एक ठंडी और शुष्क है, हवा है, ठीक है। अगला question, the main use of mica is in, देखिए अभ्रक का मुख्य रूप जो है उपयोग किसमें होता है? इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री में या फिर स्टील इंडस्ट्री में, पेट्रोलियम रिफाइनिंग में, या फिर ग्लास एंड पोल्ट्री इंडस्ट्री में। सीधी सी बात है, इतना सिंपल सा क्वेश्चन। देखिए आप लोगों ने माइका का इस्तेमाल देखा होगा, जब आप लोग प्रेस करते हो प्रेस में भी माइका का इस्तेमाल होता है, ठीक है। और माइका सबसे ज्यादा भारत में कहाँ पर मिलता है? आंध्र प्रदेश में। कहाँ पे मिलता है? आंध्र प्रदेश में मिलता है, ठीक है। और यहाँ पे करेक्ट आंसर जो लोग ऑप्शन नंबर वन कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री में इसका सबसे ज्यादा उपयोग किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, which of the following has won the 2023 Pulitzer Prize for journalism in public service category? कह रहे हैं यहाँ पे कि निम्नलिखित में से किसने जो है लोक सेवा श्रेणी पत्रकारिता के लिए 2023 का पुलित्जर पुरस्कार जीता है? Associated Press, Amnesty International, Reporter Without Border और बीबीसी। फटाफट से बताइए। हाँ, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, उड़ीसा ये वाले एरिया माइका ज्यादा मिलता है, आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा, ठीक है। यहाँ पे सर ये ऑप्शन होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा एसोसिएटेड प्रेस, जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। 2023 का पुलित्जर पुरस्कार जो है किसको दिया गया है? एसोसिएटेड प्रेस को दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The maritime boundary of India is, Bharat की जो है समुद्री सीमा कितनी है? 12 नॉटिकल माइल्स, 13 नॉटिकल, 15 नॉटिकल, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। फटाफट से बताइए, आप लोग से मैरीटाइम बाउंड्री पूछा है। मैरीटाइम बाउंड्री वो बाउंड्री है दोस्तों कि जहां से यहाँ पे लैंड बाउंड्री खत्म होती है, यहाँ से ओशियन, तो ओशियन में कहाँ तक का भाई आपका कवरेज रहेगा वो आपसे डिस्टेंस पूछा है। 12 नॉटिकल कह रहे हैं कुछ लोग, 15 नॉटिकल कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? 12 नॉटिकल माइल्स। कितना? 12 नॉटिकल माइल्स, ये आपको ध्यान रखना है। और एक माइल कितना होता है? एक माइल होता है 1.6 किलोमीटर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, In May 2023, Open Challenge Program 2.0 was seen in news. It has been launched by uh, which of the following? कह रहे हैं कि मई 2023 में ओपन चैलेंज प्रोग्राम 2.0 समाचारों में देखा गया था, ठीक है। इसे निम्नलिखित में से किसने लॉन्च किया है? क्या वो राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड ने किया था, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड में, या फिर भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने? फटाफट से बताइए किसने लॉन्च किया था। हाँ, 1.1.6 किलोमीटर होता है 1 माइल, ठीक है। यहां पर बताइए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए, जो लोग यहां पर कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर होना चाहिए आर आई एन एल, पोखिता का करेक्ट है, वेरी गुड पोखिता। बाकी सब नहीं, रिंकिया का करेक्ट है, वेरी गुड। राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ओपन चैलेंज 2.0 प्रोग्राम जो है शुरू किया गया था आर आई एन एल के द्वारा, ठीक है, लॉन्च किया गया था। अगला सवाल, which of the following movie best documentary feature award at Oscar 2023। देखिए ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। यहां पे कहा गया निम्नलिखित में से किस फिल्म ने ऑस्कर 2023 में बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फीचर का पुरस्कार जीता? All that breathe, a house made of splinters, fire of love और नवलनी। अब देखिए यहीं पर अगर थोड़ा सा डिफिकल्ट बनाना होता है इस क्वेश्चन को तो वो बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फीचर देते और ऑप्शन नंबर 1 देते यहाँ पर एलिफेंट विस्पर। तो बहुत से लोग क्या करते, बेस्ट डॉक्यूमेंट्री देखते ही एलिफेंट विस्पर लगा देते, बट करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा, वेरी गुड पोखिता, बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका, ठीक है। करेक्ट आंसर होगा नवलनी, ठीक है। इसमें गलतियां लोग कर देते हैं, इसलिए थोड़ा सा सोच समझ के हमें करना पड़ेगा, ठीक है। और बेस्ट जो है दोस्तों मूवी किसको मिली थी? Everything everywhere all at once. Best actor जो कौन थे? बर्नार्ड फ्रेसर थे और एक्ट्रेस मिशेल यो थी, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। और भारत को जो है दो ऑस्कर मिले थे, एक तो बेस्ट सॉन्ग के लिए, ठीक है, बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग, और वो था नाटू नाटू आर आर मूवी का। फिर उसके बाद था बेस्ट शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री जो कि एलिफेंट विस्पर था, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहे हैं दोस्तों consider the following statement with reference to regulating act 1773। आपको दिया गया निम्नलिखित अधिनियम 1773 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में का विचार कीजिए। आपको बताना है इनमें से कौन सा सही है, ठीक है। पहला कथन कह रहा है it was an effort control and regulate the functioning of the East India Company. यह ईस्ट इंडिया कंपनी के एक कामकाज को नियंत्रित करने के या फिर विनियमित करने के एक प्रयास था। दूसरा कह रहा है it is totally subjected to the activities of the East India Company under the British government. इसने जो है ब्रिटिश सरकार के अधीन जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की गतिविधियों को पूरी तरह से जो है अधीन कर लिया था। या फिर a board of control was established, नियंत्रण बोर्ड जो है कि स्थापित किया गया। पहला सही है, तीसरा सही है, दोनों सही है, या फिर जो है दूसरा और तीसरा सही है। कह रहे सर पहला और दूसरा सही है, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा?
तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं ऑल, तो ऑल तो ऑप्शन है नहीं है, तो ऑल लगा कहां से रहे हैं आप लोग? यहाँ पे टू थ्री है, वन टू है, है ना। करेक्ट आंसर होगा, वेरी गुड प्रियांशी, बिल्कुल करेक्ट है आपका आंसर, ओनली वन, ठीक है। It was an effort to control and regulate the functioning of East India Company, ठीक है, ये याद रखिएगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे, चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा दोस्तों, how much fertiliser subsidy was approved by the cabinet for 2023-2024 kharif season. देखिए 2023-24 खरीफ ऋतु के लिए कैबिनेट ने कितनी उर्वरक सब्सिडी को मंजूरी दी है? एक दशमलव जीरो चार, एक दशमलव जीरो छह लाख करोड़, एक दशमलव जीरो आठ लाख करोड़ और एक दशमलव जीरो नौ लाख करोड़। जल्दी जल्दी से बताएंगे दोस्तों। तो <laughs> देखिए ऑल, देखिए SSC CGL देने जा रहे हो आप, ठीक है, ऑल नहीं है ऑप्शन में तो भी आप ऑल कर रहे हो, तो ये तो गलत बात हो जाएगी ना। और जो नहीं भी देने जा रहे हैं तो उनको एक आइडिया लग जाएगा कि किस लेवल के क्वेश्चंस वहां पर आ सकते हैं, ठीक है, कैसे कंफ्यूजन क्रिएट कर सकते हैं। बिल्कुल यहाँ करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा 1.08 लाख करोड़, ठीक है। जो लोग ऑप्शन नंबर सी कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। वेरी गुड इंद्रपाल, ठीक है, साक्षी बहुत बढ़िया। अगला question, who was the president of the Indian National Congress in 1887? कह रहे अठारह सौ सतासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? सिंपल सा क्वेश्चन है। गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नारोजी, बदरुद्दीन तैयब जी और सुरेंद्र नाथ बनर्जी। जल्दी से बताइए फटाफट से। देखिए अठारह सौ पचासी में कौन थे? तो वो थे डब्ल्यू सी बनर्जी। अठारह सौ छियासी में कौन थे? दादा भाई नारोजी। अठारह सौ सतासी में कौन थे? वो मैं थोड़ी बताऊंगा, वो आप बताओगे, ठीक है। चलिए फटाफट से बताइए। बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर होंगे बदरुद्दीन तैयब जी पहले मुस्लिम थे, he was the first Muslim, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, पहले मुस्लिम थे, ठीक है। चले, और अठारह सौ अठासी में पहला अंग्रेज कौन था? जॉर्ज यूले, ठीक है, ये भी याद रखना है, जिसने आईएनसी की अध्यक्षता की थी। Good governance day is observed annually on twenty fifth December, the birth anniversary of dash. 25 दिसंबर को जो है प्रतिवर्ष सुशासन दिवस मनाया जाता है, जो कि डैश का जन्म दिवस है। अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी, एपीजे अब्दुल कलाम और आई के गुजराल। क्या होगा करेक्ट आंसर यहाँ पे? ठीक है, जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाए? करेक्ट आंसर बिल्कुल अटल बिहारी वाजपेयी जी के बर्थ एनिवर्सरी मनाया जाता है यहाँ पे क्या कि गुड गवर्नेंस डे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The equator divide the globe into, देखिए भूमध्य रेखा जो है वो ग्लोबल को विभाजित करती है क्या? Horizontal equal halves, in oblique halves, into two unequal part और वर्टिकल इक्वल हाफ्स।
देखिए सीधी सी बात है, ये है पृथ्वी, ग्लोब है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन मकर रेखा, बीच में जो है भूमध्य रेखा जीरो डिग्री, ठीक है। तो ये क्या कर रही है, दो हॉरिजॉन्टल में भाग, भाग में विभाजित कर रही है, तो मतलब हॉरिजॉन्टल इक्वल हाफ्स होना चाहिए। तो ए ऑप्शन जो लोग कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होगा। आगे बढ़े अगले सवाल पे। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ही रहा। Which juice secreted by the organ in the alimentary canal plays an important role in the digestion of fat? कह रहे हैं आहार नली में जो है अंगों द्वारा स्रावित कौन सा रस जो है वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ध्यान से सुनिएगा, क्या वो पैंक्रेटिक जूस सलाइवा है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड म्यूकस है, बाइल जूस पैंक्रेटिक जूस है, सलाइवा हाइड्रोक्लोरिक है। किसके पाचन के लिए बोला है? फैट के पाचन के लिए बोला है, वसा के पाचन के लिए। अच्छा वो वर्टिकल, अरे दोस्तों देखिए मैंने आपको ये डायग्राम बना के दिखाया तो कई लोग कह रहे हैं सर ये वर्टिकल में डिवाइड कर रहा है। वर्टिकल में कहाँ डिवाइड कर रहा है, हॉरिजॉन्टल में कर रहा है ना। ये वर्टिकल कैसा होता है, ये तो भूमध्य रेखा तो ये गई ना, ये तो हॉरिजॉन्टल में ही है ना, तो हॉरिजॉन्टल दो हाफ में बांट दी है। अगर ये होता इस तरीके से तो मैं कहता कि वर्टिकल दो भाग में बांट रही है, लेकिन ये तो हॉरिजॉन्टल दो भाग में बांट रही है, खुद हॉरिजॉन्टल जा रही है दो भाग में बांट रही है, तो इसी को कहेंगे हॉरिजॉन्टल इक्वल हाफ्स, राइट। तो गलती मत करिएगा, ठीक है। चलिए यहां पर करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बाइल जूस और पैंक्रेटिक जूस, ठीक है। चले आगे, हाँ बाइल जूस जो है लीवर के द्वारा लीवर में प्रोड्यूस होता है, ठीक है। चलिए, which law was studied in the year 1787 in which it was said that the volume of a gas increase with its absolute temperature and if its absolute temperature decreases then the volume will decrease, ठीक है। कह रहे हैं वर्ष जो है सत्रह सौ सतासी में जो है किस नियम का अध्ययन किया गया था जिसमें कहा गया था कि किसी गैस का जो है आयतन उसके पूर्ण तापमान के जो है साथ बढ़ता है और यदि उसका पूर्ण तापमान घटता है तो उससे, उसका आयतन घट जाता है। Boyle's law, Dalton's law, Avogadro law या फिर चार्ल्स लॉ। यहाँ आप कह रहे सर चार्ल्स लॉ, देखिए आप लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा PV is equal to N R T, ठीक है। यहाँ पे क्या है, ये तो दोस्तों दो कांस्टेंट हो गए, ये गैस कांस्टेंट हो गया, ठीक है। यहाँ पे टी क्या हो गया, टेम्परेचर हो गया, पी क्या हो गया, प्रेशर हो गया, वी क्या हो गया, वॉल्यूम हो गया। वो वॉल्यूम और टेम्परेचर के बीच का जो है आप लोगों को रिलेशन बता रहे हैं कि वॉल्यूम बढ़ेगा तो टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर घटेगा तो वॉल्यूम घटेगा। इसका मतलब है कि प्रेशर को वो कांस्टेंट कर रहे हैं और प्रेशर कांस्टेंट होता है चार्ल्स लॉ में, ठीक है। एवोगैड्रो लॉ में जो है वॉल्यूम कांस्टेंट होता है, ठीक है। बॉयल्स लॉ में टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे प्रेशर को कांस्टेंट कर रहे हैं तो चार्ल्स लॉ करेक्ट आंसर हो जाएगा, तभी तो वॉल्यूम ये कांस्टेंट हो जाएगा तो V is directly proportional to T हो जाएगा, है ना। और ये दो तो कांस्टेंट थे ही पहले से। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। आ, सर यहाँ पे हाँ, बॉयल्स लॉ में टेम्परेचर कांस्टेंट था, मैं टेम्परेचर कहाँ कांस्टेंट कर रहा हूँ, मैं तो प्रेशर कांस्टेंट कर रहा हूँ, राइट। तो प्रेशर तो चार्ल्स लॉ में था, एवोगैड्रो में वॉल्यूम और बॉयल्स में टेम्परेचर। अगला question, Indrani Rahman was associated with which of the classical dance form? ठीक है, इंद्रानी रहमान जो है वो किस जो है शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? क्या वो भरतनाट्यम से है, ओडिसी से है? Bharatanatyam, Odissi, neither one not two, both one not two, only two या फिर ओनली वन। क्या होगा करेक्ट आंसर? फटाफट से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ पे कह रहे सर बोथ होना चाहिए, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर का बोथ, दोनों ही डांस परफॉर्म करती हैं वो, भरतनाट्यम भी परफॉर्म करती हैं, ओडिसी भी। जैसे अगर आप देखोगे सोनल मानसिंह, सोनल मानसिंह आपने देखा, मतलब सोनल मानसिंह को आपने नहीं देखा होगा, बट सोनल मानसिंह नाम सुना होगा कि वो ओडिसी डांस भी परफॉर्म करती हैं और जो उसके साथ साथ जो है वो, जो है भरतनाट्यम भी डांस परफॉर्म कर लेती हैं। सिमिलरली यामिनी कृष्णमूर्ति जो है वो भरतनाट्यम भी परफॉर्म कर लेती हैं और कुचिपुड़ी डांस भी परफॉर्म कर लेती हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अच्छा, on the bank of which river जो है गुरुद्वारा गोविंद घाट इज सिचुएटेड? कह रहे हैं गुरु गोविंद घाट जो है किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती, गंगा, कोसी और फल्गु। फटाफट से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। हाँ, पिछले का बहुत करेक्ट है यहाँ पे। हाँ जी, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका गंगा नदी। ठीक है, गंगा नदी जो है हमारे भारत की सबसे लंबी नदी है, जिसकी लंबाई 2525 किलोमीटर, कितनी है? 2525 किलोमीटर। ठीक है, और गंगा नदी जो है वो कहाँ से बोली जाती है गंगा? देवप्रयाग। देवप्रयाग एक जगह है उत्तराखंड में, वहां पे अलकनंदा और जब भागीरथी आके मिलती है नदियां, तब वहां पर जो है फॉर्मेशन होता है गंगा नदी का। ठीक है, और गंगा नदी आपको याद रखना है, इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी गंगा नदी की? यमुना नदी। ठीक है, चलिए अगला question, consider the following statement. देखिए जब भी आपको स्टेटमेंट आता है ना, तो उसको एक जो स्टेटमेंट होता है उसको एक ऑप्शन मान के चलिए और एलिमिनेशन करने की कोशिश करिए। ठीक है, तो यहाँ पे कह रहे हैं निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और आपको बताना है दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है। ठीक है, सही आपको बताना है। चलिए, पहला कह रहा है governor by his discretion can summon the house and call the floor for a floor test any time. ठीक है, फिर कह रहे हैं कि governor has power to dissolve the assembly on the aid and advice of the cabinet. ठीक है, मतलब राज्यपाल अपने विवेक के सदन को जो है कभी भी बुला सकते हैं और बहुमत प्रशिक्षण के लिए बुलाया जा सकता है, और राज्यपाल के पास मंत्रिमंडल के जो है सहायता और सलाह के पर विधानसभा को भंग करने की शक्ति है। Only one, only two, both one and two, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। यहाँ पे कह सर होना चाहिए बोथ, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए, यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं बोथ बोथ, उनका यहाँ पे करेक्ट होगा, तो बिल्कुल गलत है। यहाँ पे दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू ओनली। ठीक है, ऐसा नहीं है कि दोस्तों वहां पे कभी भी बुलाया और फिर उसके बाद जो है चेक कर लेंगे कि भाई कहाँ पे बहुमत है, तो ऐसा नहीं होगा। तो वन तो गलत हो जाएगा, और जब वन गलत होगा तो ये दोनों ऑप्शन ऑटोमेटिकली एलिमिनेट हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए दूसरा क्या कह रहे हैं, governor has the power to dissolve the assembly on the aid and the advice of the cabinet. बिल्कुल उनके पास पावर है, वो डिसॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर टू होगा। चले आगे, वही तो एनी टाइम नहीं होगा भाई, कभी भी ऐसे थोड़ी बुला लिए कि अब आप घर पे बैठे हो, फॉर एग्जांपल आप दोस्तों स्टेट लेजिस्लेचर के मेंबर हो, चाहे आप लेजिस्लेटिव असेंबली या काउंसिल में, अब आपको गवर्नर बुला लिए, नहीं आ जाओ आ जाओ हम लोग यहाँ पे फ्लोर टेस्ट करेंगे, एनी टाइम थोड़ी होता है, ठीक है। और यहाँ पे ये चीज है कि डिसॉल्व, उनके पास डिसॉल्व करने की पावर होती है on the advice of cabinet, ठीक है। चले आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। देखिए Ag is the chemical symbol of an expensive soft white and lustrous metal which commonly known. इतना लंबा समझाया, इससे अच्छा बोल देते एजी से किसको रिप्रेजेंट किया जाता है साइंस में, ठीक है, या फिर आवर्त सारणी में, ठीक है। एजी एक महंगी मुलायम सफेद और जो है चमकदार धातु है, रसायन प्रतीक है, जिसे दोस्तों आमतौर पर डैश के रूप में जाना जाता है, एल्यूमिनियम, निकल, मरकरी और सिल्वर, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा मरकरी। मरकरी को Hg से किया जाता है। आप लगता है ए की जगह एच देख लिए क्या, गलत हो गया भाई, Hg होगा मरकरी। तो यहाँ पे Ag पूछा है तो हम लोग क्या लगाएंगे, सिल्वर लगाएंगे, ठीक है। मरकरी पूछता तो हम Hg लिखा होता, निकल पूछता तो Ni लिखा होता है, एल्यूमिनियम पूछता तो Al लिखा होता है, राइट। चलिए आगे बढ़े, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। In India, who among the following is the responsible for auditing all receipt and expenditure of the union and state government? कह रहे हैं भारत में निम्नलिखित में से कौन से केंद्र और राज्य सरकारों के जो है सभी प्राप्तियों और व्यय का लेखा जोखा जो है करने हेतु उत्तरदायी है? Attorney general, advocate general, union public service commission या फिर कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल, कौन है? यहां पे कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए, मतलब कैग के साथ जा रहे हैं, ओके। बाकी लोग चले, जो लोग यहां पर कह रहे हैं कैग कैग कैग, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल। और कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल कौन से अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 148 में है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। लास्ट टाइम आप लोगों से क्या पूछ लिया, इनके फंक्शन और ड्यूटी, क्या इनके फंक्शन और ड्यूटी आपसे पूछी गई कि किस अनुच्छेद में है, तो आर्टिकल 149 में, 149 में मेंशन है। अभी कैग कौन है? तो जीसी मुर्मू, गिरीश चंद्र मुर्मू जो है अभी कैग है, ठीक है। आगे बढ़ते, यस डी ऑप्शन करेक्ट है बिल्कुल। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, यहां कह रहे हैं in India who among the following is responsible for auditing all receipt, जो हो चुका है। हाँ, which one of the following group is called amphibian of the plant kingdom, ये ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ा हुआ है। निम्नलिखित में से किस समूह को जो है पादप जगत का उभयचर कहा जाता है? ब्रायोफाइट, थैलोफाइट, टेरिडोफाइटा और जिम्नोस्पर्म, किसको कहते हैं? <clears throat> जी हाँ, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन, ब्रायोफाइटा को कहा जाता है एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम, ठीक है, मतलब उभयचर। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, which of the following UN organisation has collaborated with the department of the health research on assistive technology on 17 May 2023। निम्नलिखित में से किस संयुक्त राष्ट्र संगठन ने 17 मई 2023 को सहायक प्रौद्योगिकी पर स्वास्थ्य अनुसंधान विभाग का जो है साथ सहयोग किया? WHO, world bank, UNESCO और यूएनडीपी।
यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा सभी लोग बताएंगे फटाफट से, और जिन्होंने लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे। यहाँ कह रहे sir W H O, W H O, तो जो लोग कह रहे हैं डब्ल्यू एच ओ उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अगला question, which of the following seismic wave is the most destructive? कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी जो है भू, भूकंपी तरंगे सर्वाधिक विनाशकी होती हैं? पी वेव्स होती हैं, एस वेव्स होती हैं, सरफेस वेव्स होती हैं, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, फटाफट से बताइए। यस, हेडक्वार्टर जिनेवा हो जाएगा उसका। यहाँ पर बताइए correct answer. Very good Amresh, जो लोग कह रहे हैं सरफेस नहीं, पी वेव्स नहीं होगा यहाँ पे। वेरी गुड आयुषी, आ, फिर उसके बाद आशीष, ठीक है, करेक्ट आंसर होगा सरफेस वेव। क्या होगा? सरफेस वेव करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है, कमेंट बॉक्स में आंसर करेंगे सभी लोग। ओ हो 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 दोस्तों, यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हम लोगों ने वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किए हैं जो कि आपके SSC CGL के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। और दोस्तों इस क्लास की जो पीडीएफ है वो आपको कहां पर मिलेगी, टेलीग्राम पे, और किस प्रकार से मिलेगी वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, टेलीग्राम पे चले जाना है और वहां पे सर्च करना है at the rate Gaurav sir Testbook. क्या करना है, at the rate Gaurav sir Testbook, ठीक है। और उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप तैयारी कर रहे हैं सीजीएल की, सीएचएसएल की, एमटीएस की, जीडी की, स्टीनो की, आईएमडी, दिल्ली पुलिस या फिर किसी अदर एग्जाम की, तो आपके लिए दोस्तों टेस्टबुक लेकर आया है सबसे अच्छा मौका, जहां पर आप जुड़ सकते हैं सुपर कोचिंग के साथ। और इस समय टेस्टबुक लेकर आया आपके लिए नवरात्रि सेल। जैसे कि आपको पता है नवरात्रि स्टार्ट होने वाली है, तो ये सेल की शुरुआत जो है आज से हो चुकी है, ठीक है, आज से स्टार्ट हो चुका है, ये तीन दिन तक सेल चलेगा, ठीक है, तो इसका आप फायदा उठा सकते हैं। अगर आप मल्टीपल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप एसएससी सुपर पैक पे जुड़ सकते हैं। जो सात हजार निन्यानवे का कोर्स था वो आप आपको मिल रहा है आठ सौ पैंतीस रुपए में, साथ में थर्टी थ्री परसेंट एक्स्ट्रा वैलिडिटी, मतलब छह महीने पे दो महीना एक्स्ट्रा, मतलब छह महीने के कॉस्ट पे आप आठ महीने का जो है कोर्स ले सकते हैं और उसमें भी आप डिस्काउंट ले, ले पा रहे हैं, ठीक है। सिमिलरली अगर आप अलग-अलग एग्जाम को लेना चाहते हैं तो आप अलग-अलग एग्जाम को टारगेट कर सकते हैं, ठीक है। बट अगर आप यहाँ पे जुड़ते हैं एसएससी सुपर पैक पे तो आपको मिलता है सारे एग्जाम का कंटेंट, साथ में मिलता है आपको फाउंडेशन बैच जिससे आप बेसिक टू एडवांस की तैयारी कर सकते हैं। उसके अलावा आपको मिलता है यहाँ पे फ्री पास प्रो, जिससे आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और मॉक टेस्ट वगैरह भी लगा सकते हैं, ठीक है। और जब आप इसको अवेल कर रहे होंगे तो आप मेरा कूपन कोड यूज कर सकते हैं Gaurav M, G A U R A V M, Gaurav M, जिससे आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट और आप अपनी तैयारी भी कर पाएंगे, ठीक है। और अगर आप इंडिविजुअल एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं तो आप यहां पर भी कर सकते हैं, जैसे एक हजार चार सौ।
निन्यानवे का कोर्स जो है आपको तीन सौ बाईस रुपए में मिल रहा है। और यहाँ पर भी सिमिलरली आपको क्या करना है, कूपन कोड यूज करना है गौरव एम, ठीक है, G A U R A V M. चलिए देखते हैं किस प्रकार से आप इसको अवेल कर सकते हैं। तो सिंपली आपको क्या करना है, यूट्यूब पे चले आना है। कहाँ पे? यूट्यूब पे जाना है। यूट्यूब पे जाने के बाद आपको जाना है super coaching SSC railway by Testbook channel पर। किस पे जाना है? Super coaching SSC railway by Testbook channel, वहां पे जाएंगे। वहां पे जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करना है। वहां पर आप जैसे ही जाओगे तो देखिए यहाँ पे डेली करंट अफेयर की क्लास का प्लेलिस्ट मिलेगा, जिससे आप लोग क्या कर सकते हैं, मंडे टू फ्राइडे मेरे साथ सुबह छह से सात बजे आप जुड़ सकते हैं और कर सकते हैं तैयारी किसकी, डेली करंट अफेयर की। उसके अलावा देखिए सारी प्लेलिस्ट आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है, जितनी भी क्लासेस होती हैं। कोर्स के लिए जो लाइव क्लास चल रही है इसी में जाएंगे और स्क्रॉल डाउन करने के बाद सबसे पहले तो लाइक और शेयर कर देंगे जिन्होंने अभी तक नहीं किया है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए जूम करेंगे डिस्क्रिप्शन में तो आपको मिलेगा SSC SuperCoaching का लिंक। इस लिंक को आपको क्लिक करना है, आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा जहां पर आपको सारी डिटेल मिलती है, ठीक है। आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो सुपर कोचिंग पे क्लिक करेंगे, वहां पर सारे एग्जाम का ऑप्शन मिलेगा, state exam, engineering, teaching, A J, SSC, जिसको भी क्लिक करेंगे उसके सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। अभी देखिए यहाँ पे जो है बिहार शिक्षक, एआई ये तब दिखाई दे रहा है। जैसे ही आप एसएससी एग्जाम पे क्लिक करोगे तो आपको एसएससी एग्जाम के सारे कोर्सेज मिलेंगे। अगर आप मल्टीपल एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो मैंने आपको कहा है कि सुपर पैक के साथ आप जुड़ सकते हो, जहां पर आपको मैक्सिमम प्रॉफिट मिलता है। लेकिन अगर आप इंडिविजुअल एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप इंडिविजुअल एग्जाम के साथ भी जा सकते हो, एसएससी जीडी, सीजीएल, ठीक है, सीएचएसएल। अब मान लीजिए कि आप मल्टीपल एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मतलब सीजीएल की भी कर रहे हो साथ में सीएचएसएल की भी कर रहे हो, तो आपको दोनों को कंटेंट यहाँ पर मिल जाएगा। सुपर पैक पे आपको जाना है क्लिक करके। सुपर पैक पे जैसे ही आप जाओगे ना तो आप देखिए यहाँ पे कौन कौन से कोर्सेज आपको मिल रहे हैं, ठीक है। देखिए एसएससी फाउंडेशन बैच आपको मिलता है इसमें, ठीक है, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का भी इसमें है, सीजीएल टीयर 2 भी इसी में आपको मिल रहा है, ठीक है। साथ में आपको एसएससी फाउंडेशन ये सारी कुछ आपको गाइडेंस वाली जो है क्लासेस आपको मिल जाएंगी, ठीक है, जिसमें आपको गाइडेंस दिया जाता है। अब देखिए सिंपली आपको यहाँ पर क्या करना है, आप चेक कर सकते हो कौन कौन से सुपर टीचर्स आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक है, उनके जो है डेमो क्लासेस आप चेक कर सकते हो जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप लोग इसको जाके ओपन करके देख सकते हैं, ठीक है। आपको लाइव सीरीज में कौन कौन सी लाइव सीरीज देखने को मिलेगी, टेस्ट सीरीज आपको कौन कौन सी मिल रही है, जैसे जीडी की भी मिल रही है आपको इधर पे, ठीक है, क्योंकि आप लोग सुपर पैक ले रहे हैं तो सारे एग्जाम का मिलेगा, सीजीएल का भी एग्जाम का मिल रहा है, ठीक है, फिर उसके बाद एसएससी स्टेनोग्राफर के लिए भी मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पर रीजनिंग सीपीओ के लिए मिल रहा है, करंट अफेयर, जीडी, तो सारे यहाँ पर आप लोग टेस्ट लगा सकते हैं। फिर उसके बाद आप प्राइसिंग पे चले आएंगे तो प्राइसिंग आपको यहाँ पे दिख जाता है। तो देखिए यहाँ पर आपके पास दो प्लान, दो जो है यहाँ पे प्लान है, ठीक है। एक तो 12 महीने पे 33% एक्स्ट्रा मिल रहा है, तो 4 महीने एक्स्ट्रा मतलब 12 महीने कॉस्ट पे आपको 16 महीने का मिल रहा है और साथ में आपको डिस्काउंट भी इस पे मिल रहा है, ठीक है। अगर आप बुक लेना चाहते हैं तो बुक के साथ वाला आपको जो है कोर्स आपको ये मिल जाएगा 12 महीने का, 6 महीने का यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब मान लीजिए मेरे को चाहिए 6 महीने का विदाउट बुक चाहिए, ठीक है, मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। अब 899 का है, ये 6 महीने का है, लेकिन इस पे 2 महीना एक्स्ट्रा मिल रहा है और इस पे डिस्काउंट ले लेंगे हम लोग, अप्लाई करेंगे कूपन कोड। कूपन कोड क्या अप्लाई करेंगे, गौरव एम। क्या करेंगे, G A U R A V M, Gaurav M जैसे अप्लाई करेंगे जो 899 का था वो 835 का हो जाएगा और आप यहां पर क्या कर पाएंगे, अपनी प्रिपरेशन कर पाएंगे, ठीक है। तो ये था दोस्तों पूरा सेशन, ठीक है, जहां पर आज हम लोगों ने किए हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए, ठीक है। और इसकी पीडीएफ मैंने आपको बताया कि टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम पे at the rate Gaurav sir Testbook आपको सर्च करना है, लिंक मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं सो दैट कि आप लोग आसानी से वहां पर जुड़ सकें और सारी पीडीएफ जो है आप वहां पे कलेक्ट कर सकें। ये लिंक आप लोगों को कहां पर मिल जाएगा, कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा और साथ में आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो चलिए इस सेशन को यहीं पे करेंगे समाप्त। सेशन अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ये भी जरूर बताइएगा कि मंडे से जो हम लोग क्लास शुरू करने जा रहे हैं वहां पे हम लोग सबसे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद आप लोगों को किस प्रकार से चाहिए, टॉपिक वाइज चाहिए है या फिर किस सब्जेक्ट से स्टार्ट करना है, वो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। जुड़ना मत भूलेगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए रखिएगा आप अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।